परमेश्वर की सेवा, हमको परमेश्वर की सेवा करने का है। हमारा जीवन प्रभु का है। प्रभु जो चाहता है हमको बनाने से पहले, हमको धरती में लाने से पहले परमेश्वर मेरे लिए काम रखा है। आमीन। अगर मैं अपना काम को पहचानेगा, मेरा जिंदगी वेस्ट नहीं जाएगा। वापस बोलता हूं, अगर मैं अपना काम को पहचानेगा, मेरा समय जो प्रभु रखा है उस काम को पूरा करने के लिए रखा है। हालेलुया। इसलिए मेरे पास समय नहीं बाकी फिजूल बातों के लिए। जोर से बोलो, फिजूल के लिए मेरे पास समय नहीं, मैं बिजी हूं। जोर से बोलो ना, मैं बिजी हूं। मैं किसके लिए बिजी हूं? प्रभु के लिए, जिस प्रभु ने मुझे बनाया है। अय्यूब दस उसकी आठ। अय्यूब दस उसकी आठ।
तूने अपने हाथों से मुझे ठीक रचा है
तूने अपनी हाथों से, हाँ, हम सबको परमेश्वर अपनी हाथों से रचा है। हाँ
और, और जोड़कर
हाँ, हाथों से रचा है और जोड़कर बनाया है।
बनाया है, तो भी
हाथ उठा के बोलो, धन्यवाद यीशु, आपने मुझे बनाया है, मैं आपके लिए हूं। हालेलुया। अगर आप प्रभु के लिए नहीं जिएगा, दुनिया आपको ठोकर देगा, दुनिया आपको लात मारेंगे। किसी को बोलो प्रभु के लिए जियो। जिस प्रभु ने आपको बनाकर धरती में रखा है उसके लिए आप जिएगा, आप जीवन में आशीष पाएंगे। क्या लिखा है? तूने अपने हाथों से मुझे ठीक रचा
मुझे ठीक रचा है और जोड़कर बनाया है,
और जोड़कर बनाया है, तो भी
तो भी मुझे नाश के लिए डाल।
हाँ, ओके, परमेश्वर ने हमें रचा है। जोर से बोलो, परमेश्वर ने हमें, किसने आपको बनाया? किसने आपको धरती में रखा है? उस परमेश्वर ने आपके लिए काम भी दिया है। नशा करने का नहीं, सिगरेट पीने का नहीं, दारू तंबाकू नहीं, व्यभिचार नहीं, प्रभु के लिए जीने का है। हालेलुया। हम और आप पात्र हैं। बो-, जोर से बोलो, पात्र हैं, वेसल है। क्या है हम? चिल्ला के बोलो ना, क्या है? वेसल है। अगर इसको, इस वेसल को हम भरेंगे नहीं, वो खाली नहीं होता, वो कहीं ना कहीं भरता है। जोर से बोलो, मैं पात्र हूं। अगर मैं प्रभु से नहीं भरेगा, शैतान मुझे भरेगा। अगर मैं प्रभु से नहीं भरेगा, दुनिया के दोस्त और दुनियादारी आपको भरेगा। इसलिए हमारा काम है हमको प्रभु से भरने का है। जोर से बोलो, मैं प्रभु से भरूंगा। मेरा प्रभु जिंदा है, वो मुझे भरना चाहता है। क्या मैं उपलब्ध हूं उसके लिए? हालेलुया। यशायाह के किताब तिरालीस, फोर्टी थ्री उसका इक्कीस। किसी को बोलो पकड़ो वचन को।
बाजू वालों को मत पकड़ना, लात पड़ेगा। तिरालीस, यशायाह तिरालीस उसका इक्कीस।
इस प्रजा को मैंने अपने लिए
इस प्रजा को, इस प्रजा को, ये कलीसिया को, आपको, प्रजा को परमेश्वर ने अपने लिए बनाया है। हाँ,
कि वे मे, मेरा गुणगान
कि वे मेरा परमेश्वर हमें बना के धरती में रखा है ताकि हम परमेश्वर की गुणगान करें।
गुणनुवाद।
कितना लोग आज से गुणगान करेंगे? आपकी आशीष परमेश्वर के गुणगान है। हालेलुया। मैं यीशु के लिए जीऊँगा। कम ऑन, जोर से बोलो, यीशु के लिए जीऊँगा। यीशु यीशु मेरा प्रभु, यीशु यीशु मेरा प्रभु, शांति दाता उद्धारक है तू, शान मेरा गढ़ चुकने, मेरा सहारा तू, मेरा ही आसरा, तूने दिया मुझको जीवन खुशियों भरा, तूने दिया मुझको जीवन खुशियों भरा, सारे पापों को धो दिया, ओ सारे पापों को
जीवन खुशियों भरा दिया, सारे पापों को तुम दिया अपने
अपने खून से। यीशु यीशु
यीशु मेरा प्रभु, यीशु मेरा प्रभु, शांति उद्धारक है तू, मेरा गढ़ छुपने स्थान।
यीशु यीशु, शांति दाता उद्धारक है तू। ओके, हम, हम वो पात्र है, हम वेसल है। अगर हम परमेश्वर से नहीं भरेगा तो शैतान और दुनिया आपको भर देंगे। इसलिए लोग नशा करते हैं, इसलिए लोग शराब पीते हैं, क्योंकि वो परमेश्वर से नहीं भरा। हम परमेश्वर का मंदिर है। जोर से बोलो, मैं परमेश्वर का मंदिर है। इस मंदिर में यीशु से भरना माँगता। जोर से बोलो, यीशु से भरना माँगता। हर रोज वचन पढ़ने का है, हर रोज प्रार्थना करने का है, हर संडे आने का है। आप क्या कर रहे हैं? अपने आप को परमेश्वर से भर रहा है। जब आप परमेश्वर से भरेगा, आप बोझ नहीं, आप आशीष बनेगा। आप बीमार नहीं, आप चंगाई रहेगा। हालेलुया। किसी को बोलो, किससे भरने का है? यीशु से भरने का है। हर रोज बोलो, यीशु मेरा प्रभु है, मैं यीशु के लिए जीऊँगा, क्योंकि यीशु मुझे अपने लिए बनाया, उसके लिए बनाया और उसके लिए रखा है ताकि उसकी गुणवान करे, उसको धन्यवाद करे। कमन हाथ उठा के बोले, धन्यवाद यीशु, आपने मुझे बना के धरती में रखा है। आपका गुण, गुणवान, यानी कि आपका गुण, गुणगान करूँगा। जोर से बोलो गुण, चिल्ला के बोलो ना, गुण, प्रभु का गुण और गान करने का। हालेलुया। कितना लोग आज से प्रभु का गुणगान करेंगे? आमीन। आपकी आशीष उसमें है। जोर से बोलो मेरी आशीष जब मैं यीशु की महिमा करता है। हालेलुया। इसलिए हर रोज यीशु की गुणगान करो, यीशु की महिमा करो, दूसरों को बताओ। हालेलुया। जैसा मौसी ने खुशी को लेके आया, कितना खुशी से भर दिया, हम सबको खुशी दे दिया। हालेलुया। अब हम समझता हूं कि खुशी हमारे साथ देंगे। हालेलुया। चंगाई मिलेंगे क्योंकि प्रभु आनंद से भरा। प्रभु जब भर जाता ना, ये शरीर में किडनी हो, लिवर हो, हार्ट हो, सब टकाटक हो जाएगा। जोर से बोलो, यीशु भर जाएँगे ना। इसलिए हम बार बार बोलते हैं, हमें हॉस्पिटल का दरकार नहीं, हमें हाँ, दवाई की दरकार नहीं, हमें डॉक्टर की दरकार नहीं। हालेलुया। क्योंकि हम चंगा रहेंगे। कम ऑन, जोर से बोलो ना, मैं चंगा रहूँगा। मैं बीमारी के लिए नहीं है, मैं यीशु के लिए हूं। मैं यीशु की गुण, गुणगान करूँगा। ओके, क्या पढ़ा था? नीति वचन, सॉरी, यशायाह तिरालीस इक्कीस।
इस प्रजा को मैंने अपने लिए बनाया है।
इस प्रजा को मैंने, यीशु मसीह बोलता है मैंने इस प्रजा को मेरे लिए बनाया। कम ऑन, हाथ उठा के बोलो ना, हम किसके लिए बनाया? यीशु मसीह के लिए। हर रोज यीशु मसीह से बात करने का है। कितने लोग बात करेंगे? हमारा यीशु जिंदा है। इन दिनों में शहरों में दुकान दुकान में बेच रहे हैं देवी देवताओं को, हजार रुपया, डेढ़ हजार रुपया, दो हजार रुपया, पंद्रह सौ, पांच सौ। मनुष्य की पुतला, सॉरी, मनुष्य बनाया पुतला परमेश्वर नहीं, यीशु हमको पुतला बनाया ताकि उसकी महिमा करें हम। हालेलुया। हम, हम जिसको ले चलते हैं वो नहीं परमेश्वर है, प्रभु हमें ले चलता है, प्रभु हमें बैठाता है, प्रभु हमें उठा के चलाता है, प्रभु हमें आशीष करता है। हालेलुया। क्या लिखा है? इस प्रजा को मैंने अपने लिए, जोर से बोलो ना, विल्सन को परमेश्वर अपने लिए बनाया है।
अपने लिए बनाया है। ग्रेस फॉर परमेश्वर।
विल्सन उसकी महिमा करने के लिए बनाया है। विल्सन उसके साथ बातें करने के लिए बनाया है। हालेलुया। प्रभु यीशु, कई बार यीशु मसीह आपसे बात करना चाहता है, पर आप बहुत बिजी है, बिजी है, बात करने के लिए समय नहीं, काम है भाई, पैसा चाहिए भाई, ये चाहिए, वो चाहिए। हालेलुया। जब आप प्रभु के लिए समय निकालेगा, प्रभु से बात करेगा, प्रभु आपको आशीष करेगा। उसी लिए प्रभु आपको बना के धरती में रखेगा। लिखा है, इस प्रजा को मैंने अपने लिए बनाया है।
मैंने कि वे मेरा गुणानुवाद करे।
वे मेरा गुणवाद करे, गुणवान करे, ताकि हम उसकी महिमा करें। हर रोज यीशु का नाम ले। किसी को बोलो हर रोज यीशु का नाम ले। कितने बार लेंगे? कितने बार? दो बार। अरे ऑप्शन करते कौन कितना बार लेंगे? हाँ, दो बार, सौ बार बोलो। और कोई उसको ऊपर बोलेंगे? जितना हो सके उतना। हाँ? चौबीस घंटे सोएगा भी नहीं। क्या बात है, माची के लिए ताली बजाओ भाई। क्योंकि स्वर्ग का नीचे धरती के ऊपर मानव जाति को एक नाम दिया, वो नाम है यीशु मसीह। हालेलुया। हर एक घुटना टेकेगा, हर एक जुबा अंगीकार करेगा कि यीशु प्रभु है। जोर से बोलो, उस नाम में सामर्थ है, उस नाम में चंगाई है। ओके, कोलोसी एक पंद्रह से पढ़ेंगे। कोलोसी एक पंद्रह।
वह तो
हाँ, वह तो
अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौठा है, क्योंकि उसी में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई,
और सारी सृष्टि में उसी में सारे वस्तु।
स्वर्ग की हो या अथवा पृथ्वी की, देखी या अनदेखी, क्या सिंहासन, क्या प्रभुताएँ, क्या प्रधानताएँ, क्या अधिकार।
हाँ, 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 सब कुछ किसके द्वारा बनाया? यीशु मसीह के, के द्वारा बनाया और यीशु मसीह के लिए बनाया गया। सब कुछ किसके लिए बनाएगा? धरती में जितने चीज, स्वर्ग में जितने चीज, जो भी कुछ बना है वो यीशु के लिए बना है। और सबसे बड़-, बड़ी बात, हमको और आप परमेश्वर ने हाथों से बनाया है। हालेलुया। बाकी सबको बोल के बनाया। सूर्य चंद्रमा क्या हुआ? प्रभु बोला उजाला हो जाए और उजाला हो गया। पर हमको और आपको प्रभु अपनी हाथों से बनाया। हालेलुया। इसलिए हमको जानने का है, प्रभु हमें बनाया ताकि उसके, उसका श-, हमारा शेप ये दर्शाता है कि हम प्रभु की सेवा करें। क्या दर्शाता है? हाँ, आप बाजू वालों को देख के बोलो, आप प्रभु की सेवा करने के लिए रखा है। हाँ, जोर से बोलो ना, आप प्रभु की सेवा करने के लिए रखा है। आप प्रभु की लोगों की सेवा करने के लिए रखा है। आप प्रभु की कलीसिया के लिए रखा है। हालेलुया। हम ऑडियंस नहीं है इधर देखने आया क्या कर रहे हैं, वो गोरा मुच्छड़ क्या बोल रहे हैं, हाँ? मार्क देने आया, एक से दस कितना देगा भाई?
हालेलुया। कितना लोग मार्क देने आए? कोई नहीं आया, क्या बात है, आप समझदार हैं, जोर से ताली बजाइए। हालेलुया, आमीन। आपका रूप, आपका, आपका जो परमेश्वर आप, आप पर जो कारीगरी क्रिया है ना, वो प्रभु की सेवा के लिए किया। जोर से बोलो मैं यीशु की सेवा करूंगा। चिल्ला के बोलो मैं यीशु की सेवा करूंगा। हालेलुया। धरती में जितना भी चीज को परमेश्वर, अगर हम जानवर को देखते हैं, कुछ जानवर दौड़ते हैं। ओके, मैं जब चीता बोलेगा तो बोलेगा, क्या बोलेंगे? दौड़ते, भागते हैं। चीता दौड़ता है या भागता है। सबसे फास्टेस्ट जानवर कौन है? अच्छा, जब मैं कंगारू बोले तो क्या बोलेंगे? कूदता है, ठीक है। जब हम बंदर बोलेंगे छलांग मारते हैं। बंदर झाड़ में चढ़ता है, है कि नहीं? हालेलुया। मच्छी को झाड़ में चढ़ा सकते हैं? मच्छी पानी के लिए है। सबको प्रभु सही जगह पे रखा है क्योंकि प्रभु उसके लिए बनाया गया। आमीन। उसी तरह परमेश्वर हमें और आपको बनाया, एक काम के लिए बनाया। हम एक प्रोडक्ट है। जोर से बोलो मैं एक प्रोडक्ट हूं। चिल्ला के बोलो ना, अरे जोर से बोलो ना। अभी सपोज ये प्रोडक्ट क्या है? जोर से बोलो ना, माइक है। मेरी आवाज आज आप तक पहुंचता है, अगर नहीं पहुंचता है तो मैं इसे अगला संडे मेरे हाथ में रहेगा कि कचरा के डब्बे में रहेगा। उसी तरह जो प्रोडक्ट वेस्ट है उसको वेस्टेज में डाल देता है। पचानवे टका लोग वेस्ट है भाई, कोई काम का नहीं, ना घर में काम होता है ना बाहर काम होता है। किसी से पूछो आप वेस्ट तो नहीं है? अगर वेस्ट है तो भी इधर आया, आप वेस्ट नहीं, अब आप वैल्यू होने वाला है। हालेलुया। क्योंकि आप पहचान रहे हैं कि आपको परमेश्वर वैल्यू दे के रखा है। जोर से बोलो मेरे ऊपर प्रभु बहुत वजन रखा है। जब तक आप उस वजन को नहीं पहचानेंगे लोग आपको लात मारेंगे, पर जब आप उस वजन को पहचानेंगे लोग आपको उठाएंगे। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? कितना लोग सुन रहे हैं? आमीन। इधर बैठे हुए हर व्यक्ति को परमेश्वर बनाया है और आपके जीवन में मकसद दिया, पर्पस दिया है, काम दिया है। हालेलुया। इसलिए प्रभु का वचन कहता है आप मां के कोख में होने से पहले परमेश्वर आपको काम ठहराया है। हालेलुया। जोर से बोलो काम ठहराया है। चिल्ला के बोलो ना, काम ठहराया।
हम सब अपने अपने एरिया में एक्सपर्ट है। क्या है? कलाकार है भाई। इसलिए आपको मालूम होना चाहिए कौन सा कार्य में आप कलाकार हैं, आप माहिर है भाई। आमीन। आपका कुछ कमजोरियाँ हैं, आपका कुछ स्ट्रांग पॉइंट्स है। कमजोरी को नजरअंदाज करो, स्ट्रांग पॉइंट्स को करते रहो, करते रहो, आप आशीष पाएगा। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? हालेलुया। हमें परमेश्वर रोल्स दिया है। आमीन। हालेलुया। मैं बाप हूँ, मैं पत्नी, अ, पत्नी हूँ बोलता हूँ, मैं पति हूँ, मैं बेटा हूँ, मैं कभी दादा बनेगा। आमीन। कई रोल्स करते हैं कि नहीं? हालेलुया, प्रेज the Lord. उस रोल्स को हमको जिम्मेदारी के साथ निभाने का है। हालेलुया। अब जब अकेला उन रोल को, जो भी आप है, बेटा है तो सही बेटा नहीं होगा, तो जब आप बाप बनेगा आप सही बाप नहीं बनेंगे। इसलिए जो रोल आप करते हैं आपको जिम्मेदारी के साथ, क्योंकि आपको जानने का है परमेश्वर ने आपको धरती में रखा है हर क्षेत्र में उन्नति पाने के लिए, हर क्षेत्र में आप आशीष पाने के लिए। जोर से बोलो, हर, हर रोल्स में मैं आशीष पाऊँगा। चिल्ला के बोलो, हर रोल्स। परमेश्वर मुझे शेप किया है ताकि मैं उस रोल्स में विजय पाऊँ। हालेलुया। मेरा नाम विजय है, पर कई लोग का नाम विजय है पर हर, हर जगह पर हारा हुआ है। कोई विजय तो नहीं हमारे पीछे। Okay, hallelujah, praise the Lord. जोर से बोलो, मैं विजय हूँ। विजय हुआ, विजय हुआ, मेरा यीशु विजय,
मेरा यीशु हुआ, शैतान हुआ, मेरा यीशु
मेरा यीशु विजय हुआ, शैतान हारा हुआ। मेरा, आपको मालूम है मेरे यीशु हर क्षेत्र में विजय पाया ताकि हम और आप विजय हो। हालेलुया। कोलोसियों दो उसका पंद्रह में लिखा है, क्या लिखा है? अधिकारों को, प्रधानों को ऊपर से उतार दिया और उनके ऊपर खुला खुला तमाशा किया ताकि मैं और आप उस विजय को ऐलान करें। यीशु मसीह दो हज़ार साल पहले आपके लिए विजय हुआ, अब हम विजयी हैं। हालेलुया।
हालेलुया। जोर से बोलो, मैं विजय, विजय मेरा है। नेरुल सुनना मांगता, विजय लोग कुछ इधर आ गया। हालेलुया। नेरुल को हिलाने वाले लोग इधर पहुंच चुका है। कम ऑन, जोर से बोलो, नेरुल को हिलाने वाला लोग इधर पहुंचे हैं। ओके, जब बिल्डिंग बनाता है कोई बिल्डर, हाँ तलवार शाह, जब आप बिल्डिंग बनाते हैं क्या सोच के बनाते हैं? ये कॉमर्शियल है या रेसिडेंशियल है या शॉपिंग मॉल है, बना के करते हैं ना, कि बनाने के बाद सोचता है शॉपिंग मॉल बनूं। झोपड़ी बनाने के बाद आप शॉपिंग मॉल बना सकते हैं? नहीं बना सकते। उसी तरह परमेश्वर आपको बनाने से पहले आपका, आपका पर्पस, आपका काम निश्चय कर लिया है। हालेलुया। जोर से बोलो, मेरा काम निश्चय है, मेरा पर्पस निश्चय है। उसे हमको प्रभु से पाने का है। वो तब होगा जब आप प्रभु के साथ समय निकालेगा, जब आप प्रार्थना करेंगे, जब आप संडे में आएंगे, इधर बैठेंगे, मेरे मुंह से निकला हुआ एक शब्द काफी है, आपको करोड़पति बना देगा। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? आपकी जिंदगी को बदल डालेगा। किसी को बोलो, आपका जिंदगी बदलने के लिए कोई, कोई भविष्यद्वक्ता, कोई अपोस्टल आपके जीवन में बोलेगा, आप उसे पकड़कर दौड़ने लगेगा, आप आशीष पाएगा। Hallelujah, praise the Lord. एक मछुआरा था जिसका नाम पतरस था। वो रात भर मच्छी मारा, फिशिंग किया, एक भी मच्छी नहीं आई, जबकि वो समुद्र का कलाकार था। जोर से बोलो, समुद्र का कलाकार। वो समुद्र में जाते हैं, नाव के नाव मच्छी पकड़ के लाते हैं, पर इस रात में वो कुछ नहीं, रात भर पानी में, समुद्र में, नाव में सब कुछ किया, एक भी मच्छी नहीं पकड़ा। सुबह जालों को साफ कर रहा है, यीशु आकर बोलता है, इस जगह जाल डाल। हालेलुया। और यीशु की बोली पर उसने जालों को डाला और सारी जाल फटते हुए इतना मच्छी आया, क्योंकि, क्योंकि जब मालिक बुलाता है तो पैसा जहां पर है उधर आएगा। है, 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 है कोई मेरे साथ? रात भर पतरस क्या हुआ, रात भर तूने मच्छी मारा, एक भी नहीं मिला, पर यीशु मसीह बोला तो मच्छी आया। अरे मालिक के बोली पर है मच्छी आए गई। मालिक के बोली पर मच्छी को खोला, उसका मुंह में सिक्का है। कोई मेरे साथ? अगर मालिक बोल दिया तो आप विश्वास करेगा, उसकी महिमा को आप देखेंगे। हालेलुया।
Praise the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? आमीन। उसी तरह परमेश्वर हमें रचा है। अगर जानवर जो कुत्ता को बनाया, किस लिए बनाया मालूम है? जोर से बोलो ना, कुत्ता। कुत्ता को देखा? कुत्ता कुत्ता कुत्ता, पुतरी पुतरी, वो क्या करते रहते? उसको एक ही चीज के लिए भौंकते रहो भाई, रात को भौंको, दिन को भौंको। हालेलुया। वो उसका काम कर रहा, हम कितना अपना काम कर रहे हैं। हालेलुया। कुत्ता को देखो, वो खाली परिस्थितियों के देख के भौंकते हैं। वो, वो ना भविष्य जानता, मैं पिछ, पिछला जानते हैं, पर उसको काम दिया, वो काम कर। ओके, मच, मच्छर, जोर से बोलो मच्छर, मच्छर। मैं कभी-कभी सोचता हूं, बड़ा इतना बड़ा घर में मैं कोना में छिपा हुआ है, मैं कोना में सो रहा अंधेरे में, वो आके उधर मेरा खून ले रहा भाई, वो भी अपना मकसद पूरा कर, भले एक मार में खत्म, क्या होता है, चटनी हो जाता है, फिर भी छोड़ेगा नहीं, एक बूंद लेके जाता है। ये तो लोग समझ रहे हैं। अगर एक मच्छर अपना मकसद को पूरा करता है, कितने अधिक मैं और आप प्रभु की मकसद को पूरा करेंगे। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? जोर से बोलो, प्रभु मुझे बनाया है कि मैं प्रभु की सेवा करूं, ताकि मैं प्रभु के लोगों की सेवा करूं, ताकि मैं कलीसिया के लिए आशीष बनूं, देश के लिए आशीष बनूं, राष्ट्रों के लिए आशीष बनूं। हालेलुया। कितने लोग बोलेंगे आज से मैं आशीष बनूंगा, मैं घर के अंदर आशीष, मैं घर के बाहर आशीष, मैं दफ्तर में आशीष, दफ्तर के बाहर आशीष, मैं बिजनेस में आशीष, मैं बिजनेस के बाहर आशीष। हालेलुया। हमको आशीष के लिए रखा है। जोर से बोलो ना, हमको चिल्ला के बोलो ना, जोर से बोलो ना। जल्दी एसी हॉल आने वाला है। कितने लोग तैयार हैं? तैयार है? पहले घर पे एसी लगा लो। Hallelujah, praise the Lord, आमीन, हालेलुया। प्रभु हम हमारे ऊपर मकसद रखा है, हमारे ऊपर काम रखा है। आमीन। एदन वाटिका में आदम को, पहला आदमी को परमेश्वर रख के क्या बोला? तू एदन वाटिका की सेवा कर और उसे सुरक्षा कर। हमको काम दिया है परमेश्वर। कितने लोग काम करेंगे? Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर बनाने से पहले प्रभु हमको और आपको रोल दिया है। जोर से बोले, रोल दिया है। हमको उस रोल में सही जिम्मेदारी के साथ निभाने का है। हालेलुया। जोर से बोलो, मैं हर रोल में हर रोल में मैं सही, उत्तम, क्योंकि मेरे ऊपर उत्तम आत्मा है, मैं उत्तम कार्य को करूँगा। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ, मेरा परमेश्वर सुपर नेचुरल है, वो मुझे सुपर नेचुरल बनाया ताकि मैं सुपर नेचुरल करूँ। कौन मेरे साथ मिलकर बोलो, मेरा परमेश्वर सुपर नेचुरल है, वो सुपर नेचुरल मुझे बनाया ताकि मैं सुपर नेचुरल करूँ। सुपर नेचुरल मतलब नेचुरल के ऊपर, जो आपको दिखता है उसके ऊपर एक दुनिया है। हालेलुया। अद्भुत चिन्ह चमत्कार। प्रभु ने मुझे, बोलो मेरे साथ, प्रभु ने मुझे अभिषेक किया। अंधा देखेगा, लंगड़ा चलेगा, बहरा सुनेगा, गूँगे बोलेंगे, मुर्दे जी उठेंगे और लोग उद्धार पाएँगे। प्रसन्न रहने का साल आ चुका है, अच्छे दिन आ रहे हैं। हाँ, जोर से बोलो, अच्छे दिन। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, आमीन। इसलिए हमको जिस काम के लिए प्रभु रखा है उसे फाइंड आउट करने, उसे सर्च करने का, उसे जानने का है। कब जानेगा? जब आप कलीसिया में बना रहेंगे, जब आप कलीसिया में सेवा करेंगे। हालेलुया। मैं कितनी कलीसिया में, कलीसिया में बना रहा, तीन लोगों से हजारों लोग गए, पचास लोग से पाँच सौ लोग गए, हर कलीसिया में आशीष रहा। तब प्रभु मुझे अपना काम पहचान में आया। कई लोग होते हैं कुछ नहीं, एक दिन आ गया, दो तीन प्रचार जान लिया और अब बोलते हैं मैं पास्टर हूँ। किधर का pastor? Hallelujah, praise the Lord. ऐसा कितने लोग हैं आज कोविड में अनेक पास्टर लोग भी मर गए। क्यों? उनके जीवन में कॉलिंग नहीं है। जब आप सेवा करते हैं प्रभु आपको सेवकाई देते हैं, और जब आपको सेवकाई मिलेगा प्रभु आपके जीवन में कॉलिंग देगा। हालेलुया। कुछ नहीं करेगा, हम पास्टर हैं। ए, किसी को बोले, ए, गलत राह में मत चला जाओ। हालेलुया। सेवा, पहले सेवा करो, प्रभु की सेवा करो, प्रभु की लोगों की सेवा करो, कलीसिया में सेवा करो। मैं दस, पंद्रह, बीस साल कलीसिया में सेवा किया हूँ। कलीसिया में दिल और जान से, पास्टर से ज्यादा मैं करते थे। क्यों? मेरे को जानता है मेरे ऊपर प्रभु की भविष्यवाणी है, तू दुनिया भर प्रचार करेगा। उससे पहले प्रभु मु-, प्रभु के सामने मुझे सेवा करने का है, मैं प्रभु के सामने विश्वास योग्य होने का है। प्रभु अगर छोटी बातों में विश्वास योग्य नहीं रहेंगे, बड़े बात कैसे देगा? नहीं देगा वो। छोटी छोटी बात, एक गिलास पानी देने के लिए आपको बोला है, आप अगर वो करता है, प्रभु आपको चाय बनाने के लिए देगा।
हालेलुया। आपकी सेवा छोटी छोटी से प्रभु बड़ा। जब तुम छोटी छोटी बातों में बने रहेंगे तब प्रभु तू विशालता में लेके आएँगे। हालेलुया। किसी को बोलो सेवा करो। हर व्यक्ति हमारे बीच में सेवा करने का है। इधर हम सेवा करने के लिए आए हैं। मेवा खाने के लिए बाद में प्रभु देगा, पहले सेवा करो। कौन जोर से बोलो ना। जब मैं पहले कलीसिया ना-, दादर में जाते थे, इधर से कितने लोगों को मालूम है कितने बार बोला हूं, साढ़े छह बजे सुबह संडे सुबह छह बजे, साढ़े छह बजे मैं निकलते थे, दादर नौ बजे के पहले पहुँचते थे। उधर जाके बेंचेस, बेंचेस सजा, अ, सजाते थे, पोंछते थे, टॉयलेट्स धोते थे। क्यों? मैं जानता हूँ जब मैं छोटा छोटा कार्य करेगा प्रभु मुझे बड़ा बड़ा देगा। जो छोटा नहीं करता वो बड़ा नहीं पाता। ए, कमान जोर से बोलो ना, जो छोटा नहीं करेगा तुरंत कोई बड़ा नहीं देगा। आमीन। जो छोटा बोता है वो बड़ा आस्ते आस्ते बनता है। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? Hallelujah, praise the Lord. आपका यूनिक है, आप यूनिक है। बाजू वाला को देख के बोलो आप मेरे समान नहीं है, मैं आपके समान नहीं है, मैं अलग हूँ। कारण क्यों? प्रभु मुझे अलग बनाया है, प्रभु मुझे यूनिक बनाया, मतलब अलग बनाया, स्पेशल बनाया। मैं स्पेशल हूँ। कम ऑन, जोर से बोलो ना, मैं स्पेशल हूँ। आपकी बोली से नहीं लगता आप स्पेशल। बोलो ना, मैं स्पेशल हूँ। बाजू वाला के आपके बारे में मालूम नहीं, मैं स्पेशल हूँ। अभी देखो कितना जोर से बोलते हैं, भाई, भाई आपके बारे में मालूम नहीं, मैं स्पेशल हूँ। अरे दूसरा को गिराने के लिए माहिर है। अरे पास्टर जी आपने बोला तो सोच के बोलो ना। अभी बाजू वाला को बोला आप स्पेशल है, प्रभु आपको स्पेशल बनाया है। ओके, मैं यूनिक हूँ। हालेलुया। मैं अलग हूँ, मेरा जैसा कोई नहीं। हालेलुया। प्रभु अलग बनाया। आमीन। इसलिए हमको कॉम्पीट नहीं करने का। वो, वो मेरे से अच्छा करता तो प्रेज लॉर्ड। हालेलुया। कॉम्पीट बोलेगा तो तुलना करना। हम्म, मेरे से ज्यादा करता है, हम्म, मैं सिखाता हूँ मेरे से ज्यादा करता है, अच्छा बताता हूँ। नहीं करने का, तुलना करेगा आप शैतान की हथियार ले लिए। आमीन। आप अगर कॉम्पीट करते, भले ही हम अच्छे बातों के लिए कॉम्पीट करो, एक दूसरे को उठाने के लिए, ठीक है। आमीन। हमको तुलना नहीं करने का, क्योंकि हम अलग है भाई। जोर से बोलो मैं अलग हूँ, तू अलग है। आप जो कर सकता मैं नहीं कर सकता, मैं जो कर सकता आप नहीं कर सकता। एक दूसरे को हमको उठाने का है। हालेलुया। इफिसियों दो उसका दस, इफिसियों दो उसका दस।
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में
क्योंकि हम यीशु मसीह के बनाए हुए हैं, मसीह यीशु में
उन भले कामों के लिए सिरजे गए हैं जिन्हें परमेश्वर ने
उन भले कामों के लिए सिरजे गए। आज विक्की ने दही लेके आया, जोर से ताली बजाई। हाँ, कोल्ड ड्रिंक से अच्छा है। थैंक यू विक्की, प्रभु आपको दही का कंपनी दे दे। ओके ओके, थोड़ा बीच बीच में नहीं मारेगा तो आप थोड़ा सो जाएँगे, इसलिए मैं मार देता हूं। ओके, कौन पर ये
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं
क्योंकि हम यीशु के बनाए हुए, हम यीशु का बनाए हुए, यीशु का रखा हुआ है। मैं यीशु का हूं, जोर से बोलो ना, घमंड से बोलो ना। अगर आप यीशु का है पक्का तो आप में कोई बीमारी हो ही नहीं सकता। हालेलुया। हर रोज बोलो मैं यीशु का हूं, मैं यीशु के लिए हूं, मैं जो भी करेगा यीशु के लिए करूंगा। इतना बोल दे काफी है, आपके जीवन में हर जरूरत को मेरा यीशु पूरा करेगा। हालेलुया। ओके, क्या लिखा है? क्योंकि हम, हमारा जगह लिखो विल्सन, उसके यीशु मसीह के बनाए हुए हैं,
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सिरजे गए।
मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए। किस लिए सिरजा गया? इसको मारो, उसको मारो, उसको गिराओ, इसको उठाओ। किसके लिए बनाया? भले काम। भले काम मतलब अच्छे काम, उठाने का काम, मदद करने का काम, एक दूसरे के लिए आशीष का कार्य। कई बार कई व्यक्ति से मिलता है ना, दोबारा आप सोचते ये व्यक्ति आना नहीं मांगता मेरे साथ, ऐसा फटीचर बोली, माय गॉड। मेरा एक दोस्त था, वो मुंह खोलते ही गाली बोलते थे, माँ बहन भाई बहन सबका गाली। एक मैं तंग आ गया, जब भी उसके पास जाओ गाली गाली गाली। एक दिन उसको मिला और बोला चल पहले तू अपना मुंह बंद कर और चल मेरे साथ। उसको चुप करा के होटल में लेके गया, समोसा, मसाला डोसा, वड़ा सांबार और जो जो था सब मंगाया, टेबल में रखा और एक घंटा वो खाते रहे। वो एक एक नेवला ले रहे थे, बोला यीशु तुमसे प्रेम करता है, उस खाना में यीशु का नेवला है भाई। एक घंटा प्रचार किया, मैं उसको बिल दे के चला गया। एक महीना की डेढ़ महीने के बाद उससे जब मिलता है, वो दूर से मैं देखा, माय गॉड, अब मैं सोचा कि आप वापस गाली सुनना पड़ेगा। वो दूर से दिखाया हाथ, पता नहीं प्रभु बोला जा मिल ले, जाके मिला तो हाथ मिलाता तो वो बोलता है praise Lord, hallelujah, praise Lord. उसकी जिंदगी बदल गई। वो बोलता मैं कलीसिया में जुड़ा हूँ, कलीसिया में सेवा करता हूँ। हालेलुया। आपका एक कार्य उसकी जीवन, उसकी नक्शा को बदल डाला। हालेलुया। जोर से बोलो, मेरी एक कार्य हर व्यक्ति के जीवन को बदल डालूँगा। हालेलुया। क्या लिखा है? क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में क्या कामों के लिए?
हाँ, और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए,
हर रोज बोलो मैं भला काम करूँ। आमीन। किसी का चुगली करना भला काम है तो क्या करेंगे? करेंगे कि नहीं करेंगे? नहीं करेंगे। इवन पति का भी चुगली मत करो। वो कोई पत्नी आके बोलता ना, ये, ये ना बेवड़ा है, ये कुछ किया ही नहीं, अठारह साल हो गया शादी करके। क्या कर रहे हैं आप? जोर से बोलो ना, क्या कर रहे हैं? जो चुगली करता है उसका पति वैसे ही रहेगा सत्तर साल के बाद, मरने के बाद भी वैसे ही रहेगा। पर आप उसका सेवा करेगा, उससे प्रेम करेगा, वो बदल जाएगा। आप उसके लिए भलाई करेगा। हर रोज चाय मलाई मार के दो भाई, वो बदलेगा। उसका पैर दबा के दो भाई, वो आप काम क्या कर रहे हैं? भला काम। जब आप भला काम करता है, प्रभु उसके अंदर क्रिया करता है। हालेलुया। कितना लोग आज से भलाई करेंगे? क्या लिखा है? क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए, हाँ, सिरजे गए, भले कामों के लिए सिरजा गया।
क्योंकि हम उसके और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सिरजे गए जिन्हें जिन्हें परमेश्वर ने पहले से।
हाँ, ओके, भला क्या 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 है भाई, कौन बताएँगे भला काम? आप सुबह उठ के वचन पढ़ते हैं, भला काम। आप सुबह उठ के प्रार्थना करते हैं, भला काम। स्तुति आराधना करते हैं, भला काम। दूसरों की आदर करते हैं, स्पेशली मम्मी पापा का आदर करते हैं। कोई कोई बच्चे लोग हैं, मम्मी बोलते हैं इधर आ, तू इधर आ। आप भलाई कर रहा है कि बुराई कर रहा है? हालेलुया। जोर से बोलो, आज से मैं भलाई करूँगा। चला के बोलो, मैं भलाई करूँगा। आपको मालूम है, जो मम्मी पापा की आदर करता है उसे प्रभु लंबी उम्र देकर आशीष करता है। हालेलुया। इन दिनों में आप देखो पोस्टर्स में उन्नीस साल, बीस साल, पच्चीस साल का जवान श्रद्धांजलि। क्यों? वो अपनी माँ बाप की आदर नहीं करते हैं। और जो अपनी माँ बाप की आदर नहीं करते हैं उनका जीवन प्रभु ले लेता है। जोर से बोलो, मैं अपनी मम्मी पापा की आदर करूँगा।
हालेलुया। मैं अपनी मम्मी पापा की आदर करूँगा, मैं उनका सुनूँगा, उनका सेवा करूँगा, उन्हें आशीष दूँगा। वो मुझे खड़ा किया है, वो मुझे चलाने सिखाया है। अगर वो आपको चलाने नहीं सिखाता, आज आप चलते नहीं थे। उसकी आदर करो, अपने बच्चों को सिखाओ बुजुर्गों के, एल्डरली पीपल की आदर करने के लिए। जब आप सिखाएँगे और जब आप करेंगे, वो पक्का करेंगे। क्या लिखा है? मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए हम्म,
सिरजे गए जिन्हें परमेश्वर ने पहले से, पहले से हमें करने के लिए तैयार किया,
जिन्हें परमेश्वर ने पहले से, पहले से हम पैदा होने से पहले से वो करने के लिए तैयार किया। पर अधिकतर लोग लड़ाई करते हैं, अधिकतर लोग गाली देते हैं, जिसके लिए वो बनाए, बनाया नहीं गया था। मेरा सवाल, क्यों क्यों होते हैं ऐसा? किसी को बुरा बोलना पहला करते, क्यों? क्यों भाई, क्यों? क्यों अधिकतर लोग बुराई करते हैं, बुरा काम में फंसे हैं? अरे मैं आपसे सवाल पूछा, आप मेरा मुँह देख रहे हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि आपके अंदर परमेश्वर नहीं है। जो वचनों का, वचनों का आदर करने के लिए, वो वचन नहीं है। पूरा दुनिया उस बुराई में फंसे हुए हैं। आप उसे देखता है, टीवी में देखता है, टीवी में बुराई, घर में बुराई, दफ्तर में बुराई, और कलीसिया में आके वही बुराई। कारण क्यों? अब बुराई से कनेक्टेड है। इसलिए आज से यीशु से कनेक्टेड रहो। यीशु भला है, वो आपसे भलाई कराएगा। जोर से बोलो, यीशु भला है, वो आपसे भलाई करेगा। क्या आप भलाई करने के लिए तैयार है? जोर से बोलो, आज से मैं हर रोज भलाई करूँगा, अच्छा काम करूँगा, प्रभु की महिमा करूँगा, प्रभु को उठाऊँगा, प्रभु के लोगों को उठाऊँगा, कलीसिया में सेवा करूँगा। हाँ, क्या लिखा है? We are his workmanship, उसका करी-, कारीगरी हम, उसका कला हम पर है। प्रभु मुझ पर अच्छा कला बनाया भाई, ताकि मैं भलाई करूँ। हाँ
क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सिरजे गए जिन्हें परमेश्वर ने
हाँ, हम उसके बनाए हुए हैं मसीह यीशु में भले कामों के लिए सिरजे गए, जिसे परमेश्वर ने
पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया।
पहले से हमारे करने के लिए, मैं आपको प्रभु वो ऐसा डिजाइन बनाए कि उसमें देखो, दुनिया में जो प्रोडक्ट बनता है ना, मास में बनता है, मास। अभी सपोज मोबाइल बना है, वो मास प्रोडक्शन होते हैं, बहुत होते हैं और सेम काइंड होता है। एक मॉडल वही मॉडल को प्रोड्यूस करते हैं। पर प्रभु हमें मास प्रोडक्शन दिया, पर हर व्यक्ति का असाइनमेंट अलग है। आपका यूनिकनेस प्रभु दिया, आपकी अलगपन आपके अंदर है। हालेलुया। जोर से हाथ उठा के बोले धन्यवाद प्रभु जी, आपने मुझे अलग बनाया, मैं अलग करने के लिए, मैं अलग सोचने के लिए, प्रभु की महिमा करने के लिए। Hallelujah, praise the Lord. आप जो है परमेश्वर आपको उसी तरह शेप में बनाया है। हर रोज धन्यवाद करके उसे रिसीव करो और भलाई करने के लिए तत्पर रहो। जो परमेश्वर बनाया है, जोर से बोलो अच्छा बनाया है। वो गीत है ना, काला टेंगा है तो क्या हुआ, नहीं, या, यीशु है कैसा कुम्हार भाई,
भैया यीशु है कैसा
Come on, यीशु है कैसा
कुम्हार भैया, यीशु है कैसा कुम्हार, बनाया गोरा बनाया,
काला बना, गोरा बनाया, बनाया, लंबो बनाया, मोटा बनाया, पतला बना,
जैसा जैसे बनाया अच्छा बनाया, जैसे बनाया अच्छा बनाया, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार।
ओ, ओ, Come on, हाथ उठा के बोलो प्रभु जी आप जैसा भी बनाया मैं अच्छा हूं, मैं अच्छाई के लिए बनाया गया, मैं भला काम करने के लिए बनाया। आज से मैं भलाई करूंगा, मैं भलाई ही करूंगा। जैसा आप भला है मैं भला ही करूंगा। हर रोज बोलो ये यीशु का मन है। Come on, जोर से बोलो यीशु का मन है, मैं यीशु मसीह जैसा जीऊंगा। हर रोज पवित्र आत्मा को बोलो मुझे अंश अंश में यीशु मसीह जैसा बना, अंश अंश में यीशु मसीह जैसा बना। भजन संहिता एक सौ उनचालीस तेरह से सोलह, Psalms one thirty nine thirteen to sixteen, एक सौ उनचालीस।
मेरे मन का स्वामी तो तू है।
मेरा मन का स्वामी, हाथ रखो बोलो मेरा मन का स्वामी तू है।
तू है।
और जब यीशु आपका मन का स्वामी होगा, आपके मन में अच्छा बीज गिरेगा, और जब अच्छा बीज अच्छा कटनी लाएगा। हाँ, मेरा मन का स्वामी तू है।
तूने मुझे माता के गर्भ में रचा।
तूने मुझे माता के गर्भ में, माँ के कोख में रचा।
मैं तेरा धन्यवाद करूंगा।
मैं तेरा हर रोज धन्यवाद करूंगा, हर रोज धन्यवाद करूं।
कितने लोग हर रोज प्रभु का धन्यवाद करेंगे? जो भी परिस्थिति है, कुड़ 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 मत करो। कुड़ करना मतलब मैं प्रभु में आके 16 साल हो गया, अभी भी, अ, कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। आप क्या कर रहे हैं? कुड़ कुड़ कुड़। जोर से बोलो, कुड़ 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 मत करो। आमीन। कितना साल हुआ इंपॉर्टेंट नहीं, प्रभु जो किया उसके लिए धन्यवाद करेगा, प्रभु और छप्पर फाड़ कर देगा। आप जब धन्यवादी बनता है, प्रभु आपको और आशीष करेगा। आप कोई व्यक्ति को धन्यवाद बोलते तो वो क्या बोलते हैं? बोलता है चुप बैठ, नहीं, वो खुशी खुशी बोलते हैं थैंक यू। कम ऑन, जोर से बोलो thank you, God bless you, hallelujah. जब आप मनुष्य को थैंक यू बोलते हैं तो कितना वो खुशी खुशी उसे रिसीव करते हैं। उसी तरह जब आप परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं, वो रिसीव करते हैं, वही खाली नहीं, वो आशीष की बारिश करता है। कितने लोग आज से धन्यवाद करेंगे? एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, पाँच नहीं, दस नहीं, सौ बार धन्यवाद करो। आप सौ बार के आशीष पाएँगे। हालेलुया। ओके, पिछले हफ्ता मैंने बोला तीन बातें जो यीशु मसीह करने के लिए बोला। एक, से बोलो प्रार्थना। हे हमारे स्वर्गीय पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आवे, तेरी इच्छा जो स्वर्ग में होता है मेरे जीवन में होने दे। आज की रोटी हमें दे। हाँ, मैं अपनी सारी अपराधियों को क्षमा करता हूं, तू मुझे भी क्षमा कर। बुराई से हमें बचा, परीक्षा में ना डाल। पराक्रम, राज्य, महिमा सिर्फ यीशु का, यीशु के नाम से। कितने लोग किया? कितने बार किया? दस बार। कौन किया? क्या बात है। और कौन किया दस बार? पाँच बार मनीषा, रजनी अम्मा दस बार। हाँ? पाँच बार बोलूँगा। वेरी गुड। देखो, जब मैं बोलता हूं ना, मैं नहीं, वो प्रभु मेरे द्वारा बोलता है। आप अगर इस सप्ताह दस बार करेगा, आपको गिफ्ट आने वाला। आपको मालूम है पिछले कौन सा एक दिन डेढ़ बजे मैं उठ गया। मुझे क्या किया, इधर पलटी मारा, उधर पलटी मारा। एक तो गा-, बारह बजे तक कोई घर में था, उसके बाद सोया, डेढ़ बजे उठ गया। पूछो क्या किया? प्रार्थना किया, अन्य भाषा में प्रार्थना किया, रबा खूडी लिरी खाताला रबा शराबा रबा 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 करते करते सो गया। दस बजे मैसेज आता है, दस हजार अकाउंट में आ गया।
किसी को बोलो आशीष पाने का तरीका, जितना आप प्रभु से जुड़ेगा उतना आप आशीष पाएँगे। हालेलुया। कितना लोग जुड़ेंगे? यीशु से जुड़ेंगे। कैसे? प्रार्थना के द्वारा, वचन के द्वारा, मीटिंग में आने के द्वारा आप यीशु से जुड़ेगा। आमीन। बंटी और उसका परिवार, कितना महीना हो गया? 9 महीना अभी वाह, डिलीवरी होने वाला है पक्का। कामोठे में बेस्ट, बेस्ट बेकरी वाला डिलीवरी होने वाला है। नेरुल में लाके भी हमको देना भाई। हाँ? बहुत लेके आया, क्या बात है। जॉय भाई के लिए ताली बजाओ। पर वो क्या किया, वो हमारे साथ हर मीटिंग में जुड़ा रहा है, बेकरी चलाता है, जूम में अटेंड करता है। बंटी जी आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? लोग बोलते हैं मैं बिजी हूं, पर आप तो किया। हर मीटिंग में जूम में जहाँ हम बोलते हैं वो जुड़ जाते हैं। 8-9 महीना में बंटी के लिए और परिवार के लिए जोर से ताली भी। ये परिवार को प्रभु इस्तेमाल करेगा। और कितने लोग हैं, 7 साल हो गए, 10 साल हो गए, अभी भी आशीष नहीं पा रहे। कारण क्यों? जुड़ते ही नहीं। महीना में मूड किया तो एक बार उठ के आ जाएगा, पास्टर जी मैं इधर हूं, उधर से हाथ दिखा के जाएगा। हे, किसको टोपी लगा रहे हैं? पूछो ना, पूछो पूछो, किसको टोपी लगा रहे हैं? अपने ऊपर टोपी लग रहा है। और आप रेगुलर आएगा, इन वचनों को सुनेगा जूम में, जहाँ हम बोलेगा आने के लिए तैयार, हाँ मैं हाँ मिलाओ, आप पक्का आशीष पाएगा। एक साल आप करके देखो, आप अगर आशीष नहीं पाता तो बोलना मुझे, मैं प्रचार करना छोड़ दूँगा। इतनी दावा, इतना गारंटी है मेरा यीशु मसीह। जोर से बोलो, इतना गारंटी है भाई। जो व्यक्ति सच में जुड़ा है हमारे साथ वो पक्का आशीष पा रहे हैं। आप नहीं आशीष पा रहा है, पूछो कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, खोट है। जोर से बोलो खोट, खोट को निकालो, फोट को निकालो, प्रभु आशीष की बारिश करेगा। जुड़ो, जूम में जुड़ो। संडे सुबह सुबह होता है, शाम को होता है, आ जाओ सुबह और शाम। बोले पास्टर जी नहीं होता, अरे करो, जब आप करेगा आप आशीष पाएँगे। Hallelujah, praise the Lord. Okay, पढ़ा 13:16।
मैं तेरा धन्यवाद करूँगा।
मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ। कम ऑन, जोर से बोलो, यीशु मसीह आपका धन्यवाद करता हूँ, मुझे इस समय में धरती पे रखा है आपके लिए, आपकी महिमा के लिए मैं धन्यवाद करता हूँ। हाँ,
इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से
इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से बनाया गया है। कम ऑन, सब मिलके बोलो, मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया है ताकि मैं खतरू काम करे।
रचा गया हूँ।
ताकि लोग जाने कि यीशु मसीह जिंदा है। हालेलुया। क्या लिखा है? मैं भयानक और खतरनाक
अद्भुत रीति से रचा हूँ, रचा हूँ,
अद्भुत रीति से रचा गया। कम ऑन, हर रोज बोलो। कितना लोग ये हफ्ता बोलेंगे मैं अद्भुत,
भयानक और अद्भुत रीति से
भयानक और अद्भुत रीति से।
रचा गया हूँ।
क्यों भयानक? क्योंकि आपको देखकर शैतान डरना माँगता है। हालेलुया। तो फिर बीमारी कौन देता है? आप, आपको देख के शैतान डरेगा कि वो भागेगा कि आपको देगा बीमारी? भागेगा। जोर से बोलो ना, चिल्ला के बोलो ना। हाँ, मैं भयानक और अद्भुत रीति से बनाया गया है।
और अद्भुत रीति से तेरे काम तो आश्चर्य के हैं।
हाँ, अपने आप को देख के बोलो प्रभु जी तेरा काम आश्चर्य है।
आश्चर्य
अगर आप आश्चर्य नहीं करता है तो प्रभु में प्रॉब्लम नहीं, आप में प्रॉब्लम है। हमको आश्चर्य करने का है। हर रोज बोलो प्रभु जी आपने मुझे भयानक और आश्चर्य बनाया ताकि मैं आश्चर्य करूँ, मैं अद्भुत करूँ। जोर से बोलो मैं अद्भुत करेगा। इसलिए मैं बार बार वो बोलता हूँ, वापस बोलता हूँ, मेरा परमेश्वर सुपर नेचुरल है। वो मुझे सुपर नेचुरल बनाया ताकि मैं सुपर नेचुरल करूँ। जोर से बोलो मैं सुपर नेचुरल करेगा। चिल्ला के बोलो मैं सुपर नेचुरल करेगा। हाँ,
रीति से रचा गया हूँ, तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूँ।
भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया, तेरे काम तो आश्चर्य कर्म है और मैं इसे मैं भली भांति जानता हूँ।
जब मैं गुप्त में बनाया जाता
जब मैं गुप्त में बनाया गया था,
और पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था,
पृथ्वी के निचले स्थानों में रचा गया था,
तब भी मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी न थी।
तब भी मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी नहीं थी।
तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा, को देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व पे को देखा, जो मेरे अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
वे रचे जाने से पहले ही तेरी पुस्तक में लिखी हुई थे।
वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखी हुई थी। कमान, जोर से धन्यवाद करो। आपका नाम प्रभु की पुस्तक में लिखी हुई है। किसी को बोलो वोटर आईडी नहीं है, आधार कार्ड नहीं है, पैन कार्ड नहीं है, पासपोर्ट नहीं है, पर प्रभु की किताब में मेरा नाम लिखा हुआ है। हालेलुया। मैं धरती में कोई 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 हिसाब नहीं, पर प्रभु के हिसाब में मैं हूँ। जोर से बोलो, किताब में, प्रभु की किताब में मेरा नाम है भाई। कितने लोग आज से घमंड करेंगे, मेरा नाम यीशु के किताब में है। हालेलुया। जिसका नाम उस किताब में नहीं है तो उसका जीवन जीरो है भाई। पर आपका और मेरा नाम यीशु के किताब में। पूछो क्यों? और जोर से पूछो ना, चला के पूछो ना, क्योंकि मैं यीशु में चालू किया, मैं यीशु में खत्म करता हूँ। हालेलुया। इसलिए मेरा नाम, कम ऑन सब मिलके बोलो, मैं यीशु में चालू किया, मैं यीशु में खत्म करूँगा। इसलिए मेरा नाम स्वर्ग के किताब में लिखा गया है। पूछो उस नाम कौन सा है, कौन सा सही से लिखा गया है? पूछो पूछो पूछो, कौन सा सही से उस नाम लिखा गया? यीशु का लहू से वो नाम लिखा गया है। कम ऑन, हालेलुया। जोर से बोलो, यीशु के नाम से, यीशु के लहू से मेरा नाम लिखा गया है। वो कभी भी मिटेगा नहीं। पर आपको यीशु में बने रहने का है। जोर से बोलो, मैं यीशु में, चिल्ला के बोलो, मैं यीशु में। हाँ, क्या लिखा है? तेरी आँखों ने
तेरे आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को, को देखा, मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
मेरे बेडौल तत्व को देखा, मेरा सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे।
वे रचे जाने से पहले,
आपकी माँ बाप आपको जानने से पहले मेरा यीशु आपको जानता था। हालेलुया। हाँ,
रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखी हुई थे।
रचे जाने से पहले यीशु मसीह तेरी पुस्तक में मेरा नाम लिखी गए हैं। हाथ उठा के बोले, धन्यवाद यीशु, आपने मेरा नाम अपना किताब में लिखा है। उस किताब का नाम है जीवन की किताब। हालेलुया। स्वर्ग में कितना किताब होगा? स्वर्ग में किताब होगा? विनोद भाई सोच रहे क्या है, नीचे देखेगा तो पता चलेगा कितना किताब है स्वर्ग में। कौन बताएँगे? एक बाइबल रहेगा, दूसरा जीवन की किताब रहेगा, तीसरा यादगार की किताब रहेगा। स्वर्ग में तीन किताब पक्का? पास्टर सेलिन मोहर लगा दो। पास्टर सेलिन के लिए जोर से ताली बजाइए। हालेलुया। कई लोग बोलते हैं कि विजय वाला व्यक्ति के पीछे एक महिला का हाथ है। हालेलुया। सक्सेसफुल मैन कैसे बोलते हैं इंग्लिश में? Behind any successful man there is a woman. पर हम बोलते हैं एक सक्सेसफुल मैन के साथ एक वुमन साथ साथ खड़ा है। हालेलुया। हम दोनों मिलकर चल रहे, इसलिए हम आशीषित हैं। कितने पति पत्नी हैं, मिलकर चलो। आमीन। पत्नी को पीछे से नहीं निकाला, पत्नी को पैर से नहीं निकाला, पत्नी को सिर से नहीं निकाला। अगर सिर से निकाला रहता तो पत्नी लोग बोलता तेरा दिमाग मैं चाटता हूँ। अगर पैर से निकालता रहता तो पति बोलता मेरा जूती है तू। इसलिए बीच से निकाला तो हम बोलेंगे हमारे साथ साथ वो चलते हैं। हालेलुया। नहीं समझ में आया? बाद में समझ जाएँगे। <laughs> हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कितना लोग सुन रहे? हो गया, पूरा हो गया। बेडौल तत्व को जब कोई नहीं जानता था, यीशु मसीह जानता था। उसने आपके लिए काम रखा, उसने आपके लिए मकसद रखा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सोलहवां वाक्य पढ़ेंगे वापस। तेरी आँखों ने,
तेरे आँखों ने मेरे बेडौल तत्व
यीशु मसीह कहता है, यीशु मसीह की आँखें ने आपके बेडौल तत्व को देखा।
देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
माँ के कोख में मेरे अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
वे रचे जाने से पहले तेरी,
वे रचे जाने से पहले, आप एक व्यक्ति होने से पहले
तेरी पुस्तक में लिखी हुई थे।
तेरी पुस्तक में प्रभु लिख दिया। हालेलुया। आपको मालूम है हर एक व्यक्ति का नाम यीशु मसीह अपनी पुस्तक में यीशु की लहू से लिख दिया है। पर मेरी सवाल, क्या उस पुस्तक से नाम मिटा भी दिएगा? यस या नो? Yes sir. धरती में पैदा हुआ हर व्यक्ति का नाम उस पुस्तक में लिखा रहेगा। पर जो यीशु को ठुकराएगा, अब वो मर जाएँगे, उसका नाम उस किताब से निकल जाएँगे। इसलिए मुझे सुनने वाला हर एक व्यक्ति, हमारा पांचवा मुद्दा पकड़ के चलना, मैं यीशु में चालू किया, मैं यीशु में खत्म करूँगा। अंतिम सांस तक यीशु में बना रहेगा, उस पुस्तक से आपका नाम कभी भी मिटाया नहीं जाएगा। क्योंकि जिस यीशु ने आपके लिए अपना लहू बहाया, उसका लहू से लिखा गया है, आप उद्धार पाया है तो आपका उस किताब से नाम निकलेगा नहीं। पर आप यीशु को ठुकराएगा, हे किसी को बोलो हे, कहानी खत्म, जीरो, जीवन जीरो हो जाएँगे। पर यीशु को जानकर यीशु के लिए जीने वाला जीवन में हीरो बन जाएँगे। है कोई मेरे साथ? हालेलुया। नरुल हिनला माँगता, कारण क्यों? लाखों लोग के बीच प्रभु आपको चुन के इधर रखा है। हाथ उठा के बोलिए धन्यवाद यीशु। चला के बोलो धन्यवाद यीशु। हालेलुया। क्या लिखा है?
तेरे आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को
यीशु मसीह तेरे आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा है।
देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे,
वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखी हुई थे।
वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखी हुई थी।
और मेरे लिए तो हे ईश्वर, तेरे विचार क्या ही बहुमूल्य है।
मेरे लिए तो हे ईश्वर, आमीन। यीशु मसीह का विचार मेरे लिए बहुमूल्य है, इसलिए हमको उस विचार को जानना जरूरी है। उस विचार में सब कुछ है।
जो विचार प्रभु आपके लिए रखा है आपको जानना जरूरी है। कैसे आप वो विचार पा सकते हैं? जब प्रभु के साथ आप संगति करते हैं। रोज मैं बोलता एक घंटा प्र-, प्रार्थना करो, कितने लोग करते हैं? करिए। वो विचार प्रभु का मिलेगा। जब आप प्रभु का विचार मिलेगा, आप जो भी करेगा आपका काम भलाई होगा, आप भलाई ही करेगा। Hallelujah, praise the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? प्रभु आपके हर जीवन को लेकर प्रभु के लिए इस्तेमाल करते हैं। हालेलुया। हर रोज प्रभु आपके लिए प्लान बना के रखा है। हर रोज प्रभु की सेवा करने के लिए आपको प्रभु तैयार करता है, इसलिए उसकी आवाज सुनना जरूरी है। आमीन। आपके जीवन को लेकर वो इस्तेमाल करते हैं। हालेलुया, प्रेज the Lord, आमीन। प्रभु कुछ भी वेस्ट नहीं करता है, प्रभु के लिए वेस्ट नहीं है कुछ। प्रभु जो भी आपके जीवन में करता है वो उत्तम करता है। हालेलुया। आपको प्रभु एबिलिटीज दिया है। एबिलिटी बोलेगा तो काबिलता, काबिल, आप काबिल है। जोर से बोलो मैं काबिल हूं। प्रभु आपको इंटरेस्ट दिया है। हर व्यक्ति को इंटरेस्ट है कुछ ना कुछ। यस, प्रभु आपको इंटरेस्ट दिया है। प्रभु आपको टैलेंट दिया है। आमीन। एक मालिक था, उसने अपने तीन दास को बुलाया। एक को क्या किया, पांच दिया, और वो दास ने जाकर दस बनाया। दूसरा को दो दिया, वो दास ने जाकर चार बनाया। तीसरा को एक दिया, वो जाकर मट्टी में दबा कर रखकर और मालिक के पास आया तो क्या बोला, मैं डर गया। दोष देने वाला कभी भी परमेश्वर के जगह पर स्थान नहीं मिलेंगे। इसलिए हमको परमेश्वर पर दोष नहीं, जो प्रभु दिया है उसे गुणवंत करने का है। चिल्ला के बोलो मैं गुणवंत करूंगा। हम प्रभु जैसा है, प्रभु जो किया वो सब कुछ हम कर सकते हैं। प्रभु इसलिए यीशु मसीह बोला मैं जो किया इससे बढ़कर तुम लोग करोगे, क्योंकि वही पव-, पवित्र आत्मा जो यीशु मसीह के साथ था वो मेरे साथ है। वही पवित्र आत्मा जो यीशु मसीह को मुर्दों में से जिलाया, वही पवित्र आत्मा मेरे साथ है। अगर यीशु मसीह मुर्दों को जिलाया तो हम भी मुर्दों को जिलाएंगे। नेरुल में कई मुर्दा जिंदा होने वाला है। है कोई मेरे साथ? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूं? कितना लोग समझ रहे हैं? Hallelujah, praise the Lord. प्रभु आपको सेवा देता है। आप जब सेवा करता है प्रभु आपको सेवकाई देता है। कलीसिया में, आमीन, कलीसिया में पांच तरह की कॉलिंग है, फाइव फोल्ड ministry है। पहला अपोस्टल, दूसरा भविष्यद्वक्ता, दिखाओ उंगली ऐसा, भविष्यवाणी। तीसरा सबसे लंबा उम्र इवेंजलिस्ट। हर व्यक्ति प्रचारक है। जोर से बोलो मैं इवेंजलिस्ट हूं। चिल्ला के बोलो मैं इवेंजलिस्ट हूं। कम ऑन, जोर से बोलो ना, चिल्ला के बोलो ना। इवेंजलिस्ट क्या करते हैं? प्रचार करते हैं, सुसमाचार सुनाते हैं। तो ये आप अगर को-, कितना लोग बोलते हैं मैं इवेंजलिस्ट हूं? हाथ देखे आपका। कोई कोई अभी उठाएगा नहीं।
जोर से बोलो मैं इवेंजलिस्ट हूं। चिल्ला के बोलो मैं इवेंजलिस्ट हूं, मैं प्रचारक हूं। तो प्रचारक क्या करते हैं? किसी नए व्यक्ति को यीशु का नाम बताकर अगला संडे लेके आएंगे। अभी सबका मुंह चला गया नीचे। हाँ? जोर से बोलो मैं लेके आऊंगा क्योंकि मैं इवेंजलिस्ट हूं। मैं अपना पति को लेके आऊंगा, मैं अपने बच्चों को लेके आएंगे, मैं अपना पड़ोसी को लेके आएंगे। आमीन। जो आत्मा जीतता है वो अपने जीवन में जीतता है भाई। आत्मा जीतने वाला व्यक्ति जीतता है। है कोई आत्मा जीतने वाला? कितना लोग बोलते हैं हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। परमेश्वर सेवकाई के लिए आपको काम देता है, पवित्र काम। जोर से बोलो पवित्र काम। परमेश्वर जो काम देता है वो पवित्र काम है। Hallelujah, praise the Lord. जो भी परमेश्वर काम देता है उसके लिए प्रभु आपको तैयार किया, उसके लिए आपको प्रभु भरा है। आपकी भक्ति के लिए, आपकी सेवकाई के लिए प्रभु आपको भरा है। जोर से बोलो मुझे भरा है। चिल्ला के बोलो ना मुझे भरा है। अब वो प्रभु उस काम के द्वारा आपको आशीष करेगा, आपको एकम्प्लिश करेगा, आपको ट्रेन करेगा जब आप उपलब्ध हैं। जोर से बोलो मैं उपलब्ध हूं। चिल्ला के बोलो मैं उपलब्ध हूं। आमीन। शेप, जोर से बोलो शेप। क्या है शेप? परमेश्वर आपका शेप जो है परमेश्वर की सेवा करने के लिए। वापस बोलता हूं, आपका शेप, आपका रूप देख हर रोज बोलो ये बंदा प्रभु की सेवा करने के लिए। कमान जोर से बोलो, आईना में देख के बोलो ये बंदा प्रभु की सेवा करेगा, प्रभु के लोगों की सेवा करेगा, प्रभु की कलीसिया की सेवा करेगा। करेंगे? हर रोज बोलो। अब अगर कलीसिया में काम कामयाब नहीं होते तो बाकी कहीं कामयाब नहीं होगा। मैं अपने जीवन की कामयाबी कलीसिया से शुरू हुआ था। हर रोज, हर रोज घर घर जाकर सुसमाचार सुनाते थे पहले पहले। उसके बाद एक पास्टर था अपने एक कोई गांव में, धारावा, करावा, और कौन सा गांव था, धारावा, करावा, परावा, चिरोना, सेक्टर 1, सेक्टर 2, सेक्टर 3, सेक्टर 2। हम कभी नहीं भूलेंगे। एक टाटा प्रेस के परिवार, दो परिवार एक ही बिल्डिंग में रहते थे, उस घर में जाके बैठ जाते थे। आमीन। हर रोज उनको सुसमाचार प्रार्थना करते थे। आमीन। हम लोग जाके प्रार्थना करते थे। पहला दिन एक मूर्ति आ गया, दूसरा दिन प्रार्थना किया, मंदिर और बड़ा हो गया। मैं सोच रहा हूं कितना साल मैंने वेस्ट किया। आपको मालूम है वही परिवार में कई लोग कैंसर से मर गए, इतना वचन देने के बाद भी। हालेलुया। समझ रहे हैं? कुछ लोग प्रभु को स्वीकार करेगा ही नहीं, उनको छोड़ दो भाई। जोर से बोलो, उनको, उनके पीछे मत जाओ, आप अपना समय वेस्ट करेगा। आज भी वो दोनों परिवार प्रभु में नहीं है।
अपने अपने अपना जीवन का कितना घंटा, क्योंकि, क्योंकि हमारे अंदर एक जुनून था, जो भी हमसे मिले वो यीशु के पास आए। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। परमेश्वर आपको रूप दिया है, शेप दिया है। जोर से बोलो शेप। शेप का स्पेलिंग क्या है? S H A P E. मौसी लोग बोले S H A P E, P E, P E. Come on, जोर से बोलो S H A P E. आपको शेप दिया है ताकि वो शेप परमेश्वर की सेवा करता है। इसलिए हम इस पाँच शब्दों को आज और अगला हफ्ता भी सुनेंगे। कितना लोग तैयार हैं? जोर से बोलो शेप, चिल्ला के बोलो शेप। शेप क्या है? आकार। क्या है? आकार। शेप क्या है? आकार। प्रभु आपको आकार दिया है ताकि उस आकार से प्रभु की सेवा करे। आपका कण कण में यीशु की महिमा होना चाहिए। मेरा दादी माँ सबसे पहले हमारे घर में प्रभु में आया। हम लोग क्रिश्चियन परिवार के थे। आमीन। मेरा दादी माँ सबसे पहले प्रभु, अनपढ़ थी, पढ़ने नहीं आते थे, पर वो यीशु मसीह को, किसी ने यीशु मसीह के बारे में बोला, वो यीशु मसीह के बारे में सुना, उसने विश्वास किया। आमीन। उसको पढ़ने तीन क्लास तक पढ़ी थी, बाइबल भी पढ़ने नहीं आता था, पर प्रभु पे विश्वास किया और बोला प्रभु जी ये तेरा वचन है, मुझे ये वचन पढ़ने का है। और एक दिन सुबह वो वचन खोला, बाइबल टकाटक पढ़ने लगा। हालेलुया। विश्वास करने वालों से सब कुछ संभव है। हालेलुया। वो दादी माँ कई परिस्थितियों से जाते थे। हर साल हम महीने में एक बार गाँव में जाकर दादी माँ की कहानी सुनते थे। हालेलुया। आज की रात दादी माँ की कहानी कितना लोग सुनेंगे? जहाँ पर प्रभु ने उस दादी माँ को इस्तेमाल किया। हालेलुया। उसका ग्यारह भाई थे। जोर से बोलो ग्यारह। फुटबॉल टीम में एक्स्ट्रा नहीं, पूरा फुटबॉल टीम। ग्यारह भाई और सब डॉन थे। जोर से बोलो डॉन थे। कोई सिंगापुर में डॉन, कोई अमेरिका में डॉन, कोई दुबई में डॉन, कोई फादर थे। एक दिन ग्यारह भाई और पति मिलकर मेरे दादी माँ को एक कमरे में बंद कर लिया और दादी माँ को बोलो आज तुम यीशु मसीह को नहीं ठुकराएगा, तेरा बोटी बोटी कर देगा। ग्यारह डॉन और पति बोला। दादी माँ क्या बोला मालूम है? जोर से बोला, दादी माँ क्या बोला मालूम है? ए, किसी को पूछो ना क्या बोला मालूम है? मेरे हर बोटी से एक ही नाम निकलेगा, वो नाम है यीशु।
दादी माँ की एक बोली खत्म, ग्यारह डॉन की सारी डॉन गिरी खत्म। हालेलुया। वो ग्यारह भाई और वो पति छोड़ के चला गया। आमीन। वो कभी वाप-, वापस आया। पूछो किस लिए आया वापस? वो भाई लोग जहां भी सिंगापुर जाते थे, अमेरिका जाते, एक तो फादर था, कैथोलिक फादर था, वो आते थे, जब भी जाते हैं दादी माँ से प्रार्थना करके जाते थे। एक समय मारने वालों को प्रभु ने आप उसी दादी माँ के साथ खड़ा कर दिया। हालेलुया। उससे हमारी, उस जगह से हमारी कहानी चालू होता है। हमारे घर में सारे लोग पास्टर्स लोग हैं। कारण क्यों? एक दादी माँ प्रभु के लिए खड़ा हुआ। हालेलुया। किसी को बोलो आप खड़ा रहेगा, आपकी पीढ़ियां प्रभु की महिमा करेगा। Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर आपको रूप दिया है ताकि उस रूप से परमेश्वर की महिमा करे। जोर से बोलो मैं परमेश्वर, मेरा हर अंग, दादी माँ बोला हर बोटी से एक ही नाम निकलेगा, हर खून के एक एक बूंद से एक ही नाम निकलेगा, वो नाम है केरला में, केरला में उनगल, उनगल बोल के श-, ज-, शहर से एक दादी माँ खड़ा हुआ। आज दुनिया भर उसकी प्रचार चल रही है। कारण क्यों? उसने विश्वास में अटूट रहा। विश्वास में कई मेरे, मैं, मैं, मैं जब देखता हूं ना, मेरे दादी माँ के जीवन में एक दिन भी, एक दिन भी अच्छा दिन नहीं था, एक दिन भी। पर वो दादी माँ हमारे लिए प्रार्थना करते थे और हमारे लिए जिंदगी भर अच्छे दिन छोड़ के गए। एक दादी माँ अपना जीवन प्रभु पे दाव लगा, उसकी नाती पोती सब प्रभु में आशीषित है। Hallelujah, praise the Lord. जब आप प्रभु में आता है, आप प्रभु में खड़ा रहेगा, आपके द्वारा आपकी पीढ़ियों को प्रभु आशीष करेगा। Your generation will be blessed by you. Hallelujah. पर किसी को बोलो खड़ा रहो, जोर से बोलो यीशु में स्टैंड। कितने लोग खड़ा रहेंगे। और जब परिस्थिति आते हैं हम भाग जाते हैं। भागने वालों को डरपोक कहते हैं, खड़ा रहने वालों को धैर्यशाली कहते हैं। कितने धैर्यशाली है। ओके, शेप, जोर से बोलो शेप। पहला एस है, वो एस क्या है? सब लिख दिया। स्पिरिचुअल गिफ्ट्स, ओके, आत्मिक वरदान। आमीन। जोर से बोलो, पहला एस क्या है? प्रभु आपको शेप दिया है। पहला एस उसमें स्पिरिचुअल गिफ्ट्स। आमीन, हालेलुया। पवित्र आत्मा मेरे अंदर आत्मा का फल देता है। क्या है वो आत्मा का फल? प्रेम, आनंद, कृपा, भलाई, संयम, शांति, धीरज, गलातियों के किताब चार उसका बाईस, पांच उसका बाईस, ओके, जाके पढ़ो। आत्मा का फल, एक पवित्र आत्मा नौ फल, यानी कि नौ स्वभाव है। हर रोज बोलने का पवित्र आत्मा मेरे अंदर है, मैं नौ स्वभाव में चलता हूं। जोर से बोलो, पवित्र आत्मा मेरे अंदर है, मैं नौ स्वभाव, प्रेम, आनंद, हाँ, कृपा, धीरज, विश्वास योग्य, नम्रता, संयम। ओके, नौ फल। आपको अपना जीभ में रट्टा मार कर रखने का है। चाहिए फल? किसी को पूछो फल चाहिए? फल क्या करता है? आम का फल क्या करता है? आकर्षित करता है। जब लाल लाल आम रहते हैं ना, लोग जाते हैं। आप में फल रहेगा, दूर दूर से लोग आएंगे आपको देखकर, आपको सुनने के लिए। जोर से बोलो, मेरे अंदर फल है। चिल्ला के बोलो, मेरे अंदर फल है। आमीन। हमको स्पिरिचुअल गिफ्ट्स को अनरैप करने का, अनरैप करने का मतलब खोलने का है। मेरे अंदर प्रभु स्पिरिचुअल गिफ्ट्स रखा है। नौ, नौ गिफ्ट क्या है? पवित्र आत्मा का नौ फल है, नौ गिफ्ट है। ओके, तीन भागों में गिफ्ट्स को डिवाइड किया। एक रेवलेशन गिफ्ट्स, दूसरा पावर गिफ्ट और तीसरा वॉइस गिफ्ट, आवाज के गिफ्ट। ओके, रेवलेशन गिफ्ट में क्या है? जाके आप अपोस्टल, Apostle Wilson Joseph डालो और रेवलेशन गिफ्ट डालो, आपको वीडियो आएगा एक घंटा सिर्फ रेवलेशन गिफ्ट का बारे में बताएं। आमीन। रेवलेशन गिफ्ट क्या है? बुद्धि की बातें, ज्ञान की बातें और आत्मा की परख। ओके, रेवलेशन। और क्या है? पावर गिफ्ट क्या है? विश्वास, चंगाई और चमत्कार। जोर से बोलो, विश्वास, चंगाई और चमत्कार। और तीसरा क्या है? वॉइस गिफ्ट, यानी कि बोली की गिफ्ट, अन्य भाषा, भविष्यवाणी, अन्य भाषा और अन्य भाषा की अनुवाद। ठीक है, कितना लोग समझ? पहला कोरिन्थियों बारह उसका चार और छह में लिखा है। हालेलुया। परमेश्वर ने हर विश्वासी के लिए गिफ्ट्स रखा है। आमीन। हालेलुया। कोई कोई बोलते हैं कि सारा नौ गिफ्ट एक व्यक्ति में हो सकता है, कोई कोई बोलता है कि कोई कोई गिफ्ट आपके ऊपर है, आप कितना गिफ्ट ले सकते हैं। मैं विश्वास करता हूं एक व्यक्ति को कम से कम पांच होना चाहिए। कारण क्यों? जोर से पूछो, कारण क्यों? क्योंकि जब वो टैलेंट की बात आता है, एक को वो पांच दिया था, दूसरा को वो दो दिया था, तीसरा को वो एक दिया। कम से कम पांच टैलेंट, पांच गिफ्ट प्रभु आपको देगा। कितना लोग लेंगे? कितना लोग के पास एक गिफ्ट है, दो गिफ्ट है, तीन गिफ्ट है, चार गिफ्ट है? आमीन। गिफ्ट होना जरूरी है। इधर हमने बोला वो बेटी खुशबू हमारे बीच में पहले आए थे, वो कौन सा गिफ्ट था?
वो कौन सा गिफ्ट मैंने इस्तेमाल किया? मैं उसको जानता था क्या? वो मुझसे बोली थी? नहीं। मैं वो ज्ञान की या बुद्धि की या परखने वाला आत्मा की गिफ्ट लिया। आमीन। परमेश्वर ने परखने की आत्मा दी है। हालेलुया। कोई कोई लोग भी, अ, कई लोग इधर आए, कई लोग इधर आए। आमीन। कौन सा था? एलर्जी। कई लोग को प्रभु एलर्जी से छुटकारा दिया। वो कौन सा गिफ्ट है? चंगाई के गिफ्ट। प्रभु मुझे वरदान दिए, उसे मैं इस्तेमाल करता हूं। जो व्यक्ति इस्तेमाल करता है वही आशीष पाएंगे। अभी सपोज लोखंड, जोर से बोलो लोखंड, चिल्ला के बोलो लोखंड। लोखंड अगर उसे इस्तेमाल नहीं करेगा, पड़ा रहेगा तो क्या होगा? जंग खाएगा, वो सड़ जाएगा। पर वही लोखंड को जब इस्तेमाल करते, देखो कितना खूबसूरत चल रहा ना, पूछो ना, चल रहा ना। उसी तरह जब प्रभु गिफ्ट दिया, आप नहीं पहचानेंगे, लोखंड के समान वो नष्ट हो जाएंगे, पर आप पहचान के उसे इस्तेमाल करेगा। जब पहला बार चंगाई की सामर्थ मेरे ऊपर हुआ, मेरे को समझ में आया प्रभु मुझे चंगाई की सामर्थ दिया है। मैंने जाकर कैंसर पेशेंट के लिए प्रार्थना किया, पूछो क्या हुआ? अरे जोर से पूछो ना। पहला टपक गया, पहला कैंसर, वो भी हम लोग का शादी हुआ था, वो कई महीनों से बुला रहा था, वो एकदम कैंसर से पूरा अंतिम स्टेज में था। हम जब तक नहीं जा रहा तो वो मर रहा नहीं था। हम जाके उद्धार की प्रार्थना किया और हाथ रखा, प्रार्थना किया, घर आते आते वो मर गया। शैतान बोला तू कैंसर पेशेंट के लिए प्रार्थना मत कर, वो मर जाएगा। पता नहीं उस समय जितने पांच, चार पांच को प्रार्थना किया, सबको स्वर्ग पहुंचा दिया। हाँ, पर सबको स्वर्ग पहुंचा, सबको उद्धार की प्रार्थना, उद्धार की प्रार्थना करके सबको सीधा स्वर्ग की टी-, स्वर्गवासी बना दिया मैं। वो खुशी तो मेरे को है। पर शैतान बार बार मुझे बोलता था, ए कैंसर के लिए प्रार्थना मत कर, मर जाएगा। अचानक मेरा दोस्त एक बार वो, वो बुलाता है, फोन करता है। मैं इस व्यक्ति को बार बार यीशु मसीह के बारे, my God आठ बज गए, मेरे को बहुत कुछ बोलने का भाई, ये स्कूल मुझे रोक रहा, प्रिंसिपल कहीं सुना ना। ओके, वो व्यक्ति जब भी मैं यीशु का बात बता टोकता था, बोलता क्या रे महात्मा गांधी बन गया? बोला हाँ मैं यीशु मसीह बन गया हूं। हालेलुया। अचानक उसको मेरा नंबर मिलता है, अब वो मुझे फोन करता है। वो चेन्नई में कहीं था, वो चेन्नई में फोन करता है, बोलता है विल्सन मेरे को कैंसर हो गया।
डॉक्टर बोला मर जाएँगे। बोला तू क्या विश्वास करते हैं, तू अब भी तेरे हाथ में गुटका है, तू नीचे डाल, पैर में डाल, उसे रौंदो और मेरे साथ ये प्रार्थना बोलो। उसने अंगीकार की प्रार्थना। मैं जब फोन में प्रार्थना कर रहा हूं, मेरे को, मेरे को विश्वास की आँखों से मैं देख रहा हूं, उसकी आँखों से आँसू टपक रहा, टप टप टप। मैं देख रहा हूं वो स्पंज के समान उन उद्धार की प्रार्थना को रिसीव कर रहा था। मैंने प्रार्थना किया और कैंसर सेल को नष्ट किया। पंद्रह दिन वो फ्लाइट से आता है, टाटा मेमोरियल में चेक करता है, नो कैंसर। मेरी पहली चंगाई चालू, मेरी पहली चंगाई चालू। उसके बाद कितना एड्स पेशेंट, कितना कैंसर लोग को प्रभु चंगा किया, अनगिनत लोग। हालेलुया। क्योंकि जब आपको गिफ्ट मिलता है, आप उसे इस्तेमाल करता है, शुरू में फेल हो जाएँगे, कोई बात नहीं, पर आप बने रहो। आपको समझना माँगता, प्रभु आपसे कहा है तो प्रभु जो गिफ्ट दिया है वो वापस नहीं लेता। क्या वो वचन है ना? हाँ, ग्यारह उनतीस पढ़िए। जो वरदान प्रभु, रोमालियो ग्यारह उनतीस। हाँ, कितना लोग समझ रहे हैं? मैं प्रभु मुझे रूप दिया, हाँ, शेप दिया।
क्योंकि
हाँ।
क्योंकि परमेश्वर अपने वरदानों से और बुलाहट से कभी पीछे नहीं हटता।
परमेश्वर अपनी वरदानों से, अपनी बुलाहट से, अगर आप प्रभु की आवाज सुना है, प्रभु मेरे लिए एक गिफ्ट रखा है, मैं उसे लेकर उसे इस्तेमाल करते रहे। पहला व्यक्ति मरा हुआ तो क्या हुआ, दूसरा मरा तो क्या हुआ, तीसरा मरा तो क्या हुआ, पांचवा तो जिंदा हो गया भाई, उधर से चालू हो गया चंगाई। हालेलुया। कितना किडनी स्टोन को प्रभु चंगा किया, कितना माइग्रेन हेडेक को प्रभु चंगा किया। एक, एक बहन आया था, कितने लोगों को याद है मालूम नहीं, कोई था नहीं, बीस साल से लहू बहने वाला स्त्री, हाँ सुनीता था, खारघर में आया था, बीस साल से लहू, वो आया था, पूरा ड्रेस में खून बह रहा है, डॉक्टर ने रिजेक्ट कर दिया, प्रार्थना किया और जाके चेक करता है, खून तुरंत बंद। हालेलुया। मेरा सवाल, यीशु मसीह कितने साल वाला बीमारी वाला औरत को चंगा किया? बारह साल। प्रभु ने मेरे द्वारा बीस साल, क्योंकि प्रभु ने बोला मैं जो किया इससे बढ़कर तुम लोग करोगे। है कोई मेरे साथ? हालेलुया। कितने लोग सुन रहे? Spiritual gifts. हालेलुया। प्रभु दिया, प्रभु रखा है। कौन देता है? पवित्र आत्मा देता है। हर रोज मांगो, प्रभु से मांगो। आप इधर आते रहेगा, आप किधर आते हैं, हम जो ऑपरेट करते हैं उसी गिफ्ट्स में आप भी ऑपरेट करेगा, क्योंकि कनेक्शन प्रभु की महिमा को लेके आता है। हालेलुया। इसलिए आप जाके प्रार्थना करें, जब आप कनेक्टेड है, आप जाके प्रार्थना करेंगे, लोग चंगाई पाएँगे। कारण क्यों? मैं उस गिफ्ट्स में ऑपरेट करता हूं। जोर से बोलो, अपोस्टल ऑपरेट करता है।
अरे, आपकी बोली से छोड़े, कमान जोर से बोलो ना। प्रेरित ऑपरेट करता है, मैं उसके साथ जुड़ा है, मैं भी हाथ रखेगा तो बीमार लोग चंगाई पाएँगे। हालेलुया, बोलो बोलो यीशु मसीह की। कुछ योद्धा लोग को प्रभु तैयार कर रहे हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। अभी स्कूल हिल रहा है, देखो बच्चे लोग भी चालू किए। हालेलुया। ओके, स्पिरिचुअल गिफ्ट्स कितने लोग समझ रहे हैं मैं बोल रहा हूं? Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. जो आत्मिक वरदान प्रभु देता है ना, वो आपके लिए नहीं, वो दूसरों के लिए। वापस बोलता हूं, जो वरदान चंगाई हुआ, भविष्यवाणी हुआ, आपके लिए नहीं है, वो दूसरों के लिए, ताकि आपके द्वारा दूसरे लोग आशीष पाए, वो प्रभु के राज्य में आए। Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. और वो आत्मिक वरदान कलीसिया में क्यों दिया है? क्यों दिया कलीसिया में? हाँ, सेवा करने के लिए, एक दूसरे को उठाने के लिए। आमीन। नया व्यक्ति जब आएगा वो देखेगा इनके बीच में कुछ अद्भुत हो रहा है। हालेलुया, वो जुड़ेगा, वो आते रहेगा। हालेलुया। इसलिए प्रभु रखा है वरदान। किस लिए रखा है? जो बंद आंख है, जो आत्मिक तौर से अंधा है, उनकी आंखों को खोलने के लिए। प्रभु आपको चिन्ह चमत्कार से इस्तेमाल करेगा ताकि वे अंधे लोग यीशु को जाने। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। परमेश्वर इस तरह आपको तैयार करते हैं, उसके लिए आपको जुड़ा रहने का है। जोर से बोलो जुड़ा रहने का, चिल्ला के बोलो जुड़ा रहने का। जब हम परमेश्वर की वरदानों को इस्तेमाल करते हैं, वे लोगों के लिए आशीष के कारण बनता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। अगर हम परमेश्वर के वरदान को इस्तेमाल नहीं करेंगे, लोग भटक जाएंगे, लोग सत्य को पहचानेंगे नहीं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इसलिए हमको वो डेवलप, डिस्कवर करने का, क्या डिस्कवर करने का? प्रभु मुझे कौन सा गिफ्ट दिया है। हालेलुया। कितना गिफ्ट है? नौ। कितना तरह के है? तीन तरह के। पहला रेवलेशन गिफ्ट, दूसरा बोली गिफ्ट, तीसरा सामर्थ्य वाला गिफ्ट। ओके, नौ गिफ्ट है, तीन भागों में डिवाइड किया है। Okay, hallelujah, praise the Lord, आमीन। परमेश्वर अपनी वरदानों को आप पर प्रकट करता है ताकि उसकी सेवकाई में आप आशीष पाएं। हालेलुया। मैंने बोला पहले आप जब सेवा करते हैं कलीसिया में, तब प्रभु आपको सेवकाई देता है, कलीसिया से बाहर नहीं। कोई कोई सोचता है इमीडिएट सेवकाई मिल गया तो नया जाकर मैं पास्टर हूं, चालू कर दिया। ऐसा नहीं होते। प्रभु कलीसिया में सेवकाई रखा है। आमीन। पांच तरह की सेवकाई, कौन सा है? प्रेरित।
प्रेरित, भविष्यद्वक्ता, इवेंजलिस्ट, पास्टर और शिक्षक। आमीन। हर व्यक्ति इवेंजलिस्ट है। हमने पहले भी बोला, हर व्यक्ति, आप, आपको प्रभु जो गवाही दिया है वो दूसरों को बताकर आप प्रभु को, अ, सॉरी, लोगों को यीशु के पास आता है, आप इवेंजलिस्ट हैं। हालेलुया। आप हीलिंग पावर से जुड़ा है, आप हाथ रखेंगे लोग चंगाई पाएँगे, क्योंकि आप हमसे जुड़ा हुआ है। हम जो गिफ्ट्स में ऑपरेट करते हैं आप ऑपरेट कर सकते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। परमेश्वर ने आपको शेप किया है, किसके लिए? स्पिरिचुअल गिफ्ट्स के लिए। जोर से बोलो, आत्मिक वरदान। ओके, दूसरा क्या है शेप में? दूसरा लेटर एच। जोर से बोलो एच। क्या है एच? हार्ट। जोर से बोलो हार्ट। चिल्ला के बोलो हार्ट। दिल, दिल मांगे मोर, यीशु मसीह। जोर से बोलना, दिल मांगे मोर। ट्रेन में चढ़ेगा तुम्हारे, दिल मांगे मोर, सब देखेगा, बोलने का यीशु मसीह। जहाँ देखे यीशु की महिमा करने का। कितना लोग तैयार है? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। क्या है दिल? दिल में ख्वाहिश होता है, डिजायर होता है। आपका दिल में क्या होता है? आशा होती है। आमीन। आपका दिल में क्या है? इंटरेस्ट होते हैं। हर व्यक्ति का कुछ ना कुछ इंटरेस्ट है। आपका इंटरेस्ट क्या है? आपकी आशा क्या है? आपका दिल क्या चाहते हैं ज्यादा? आमीन। जो व्यक्ति का दिल ज्यादा यीशु चाहता है वो यीशु के लिए जिएगा। इसलिए पांचवा मुद्दा हमको बोलने का है, मैं यीशु में चालू किया, आपका दिल में फिक्स करने का। जो आप दिल में फिक्स करता है वो आपका जीवन बनता है। आपका जीवन आपका दिल है भाई। हालेलुया। इसलिए हर रोज बोलने का, मेरा पत्थर वाला दिल निकालकर मांस वाला दिल दे। मांस वाला दिल सुसमाचार को स्वीकार करेगा, उसके लिए जिएँगे। यीशु मसीह को स्वीकार करेगा। अनेक लोग यीशु मसीह को स्वीकार क्यों नहीं करते हैं? उसका पत्थर वाला दिल है। आमीन। पत्थर वाला दिल क्या बोलेगा? अरे ये तो क्रिश्चियन का परमेश्वर है, ये फॉरेन गॉड है। दिल क्या है? पत्थर वाला दिल है। जोर से बोलो, पत्थर वाला दिल। अगर किसी को सुसमाचार बताने से पहले प्रार्थना करो, प्रभु जी उसका पत्थर वाला दिल निकाल कर मांस वाला दिल दे। जब मैं यीशु के बारे में बताऊँगा तो स्पंज जैसा उसे स्वीकार करेंगे। आप जब प्रार्थना करेगा, प्रभु उसके पत्थर वाला दिल को निकालकर मांस वाला दिल बनाएगा ताकि वो प्रभु की महिमा करे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, आमीन। आपका एम्बिशन होता है, आपके जीवन में एम्बिशन है। पचानवे टक्के के जीवन में कोई एम्बिशन नहीं। क्या कर रहा है मालूम नहीं, किधर जा रहा है मालूम नहीं, क्यों जा रहा है पता नहीं, बिजी है क्यों पता नहीं। आपके जीवन में एम्बिशन होना चाहिए। एम्बिशन बोलेगा तो मकसद, एम्बिशन मतलब कुछ करने का, कुछ करने का जोश होना चाहिए, जुनून, हाँ, पैशन, पैशन आ रहा हूँ मैं। हालेलुया। नीति वचन 27 उसका 19।
नीति वचन 27:19। कितने लोग समझ रहे, कुछ बातें सीख रहे हैं? किसी को बोलो, बाजू वालों को बोलो मैं सीख रहा हूं, आपके बारे में क्या नहीं जानता। वाह, जोर से बोलो ना, मैं कुछ सीख रहा हूं। जोर से बोलो, एटलीस्ट मेरे पास एक दिल है, मैं सीख रहा हूं। कम ऑन, जोर से बोलो, मेरे पास। ओके, कितने लोग के पास दिल नहीं है? सबके पास है। कम ऑन, आपके लिए जोर से ताली बजाई। उस दिल में कौन है भाई? पक्का कोई लड़का लड़की नहीं है ना? किसी को पूछो ना, देखो बाजू वालों को, नहीं है ना? पक्का नीरज? हालेलुया। जोर से बोलो, ये दिल में सिर्फ यीशु रहता है। चिल्ला के बोलो, ये दिल यीशु के लिए धड़कता है। कम ऑन, चिल्ला के बोलो, ये दिल यीशु के लिए धड़कता। ओके, 27:19।
जैसे जल में मुख, मुख की परछाई
जैसा जल में, जैसा पानी में अपने मुख की परछाई दिखता है, हाँ, वैसे ही एक मनुष्य का दिल, मन नहीं दिल, हाँ
सूप से मिलती है, वैसे ही एक मनुष्य का मन दूसरे मनुष्य के दिल से मिलता है।
हाँ, उसका मतलब आपका दिल आपका दुनिया, आपका जीवन है, आपका व्यक्तित्व है। क्या है दिल में? दिल में खोट है तो बाहर खोट रहेगा, दिल में यीशु है तो बाहर नौ फल रहेगा, नौ वरदान रहेंगे। Hallelujah, praise the Lord. कितना लोग सुन रहे? आमीन। कोई समझ रहे मुझे? जैसा आप सोचते हैं वैसा आप हो जाता है। अगर यीशु मसीह जैसा सोचेगा, यीशु से भरा रहेगा, आप यीशु मसीह जैसा हो जाएँगे। Hallelujah, praise the Lord. परिस्थिति आपको नहीं चलाता, जोर से बोलो, टेंशन नहीं चलाता। आज से टेंशन को दूर करो, नहीं चाहिए मुझे, यीशु चलाता है। हालेलुया। आपका दिल जो कहता है वही आप बोलते हैं। हालेलुया। दिल में क्या भरा है? जो दिल भरा है वही मुँह बोलेगा। अगर दिल में वचन भरा है तो मुँह क्या बोलेगा? वचन बोलेंगे। Hallelujah, praise the Lord. आपका हार्ट बीट यूनिक है, आपका दिल का धड़कन ठक ठक, लगाओ छाती पे माइक, कैसा कैसा है? सबका हार्ट बीट अलग रहता है। जैसा थंब इंप्रेशन है तो आपका हार्ट बीट अलग है। हालेलुया। आपका उसको क्या बोलते हैं, क्या टेस्ट करते हैं? ईसीजी, बीसीजी, जो भी हो, ईसीजी टेस्ट करते देखा है? डॉक्टर कैसे पता चल गया वो हार्ट में प्रॉब्लम है? वो वाइब्रेशन कम, वो कम होते तो पता चलते। Okay, hallelujah. आपका हार्ट बीट हर रोज बोलो, ये दिल यीशु मसीह के लिए धड़केगा। कम ऑन, जोर से बोलो, ये दिल यीशु मसीह के लिए धड़केगा। Hallelujah, praise the Lord. कितने लोग सुन रहे हैं? हालेलुया। परमेश्वर आपको इस्तेमाल करना चाहता है, आप इमोशनली परमेश्वर से कनेक्ट होने का, भावना के तौर से। Hallelujah, praise the Lord. आपकी एक्टिविटीज, आपकी सर्कमस्टेंस सब प्रभु की महिमा के लिए होना चाहिए।
मेरी एक्शन मेरा हैबिट बनता है, मेरा हैबिट मेरा कैरेक्टर बनता है। आप क्या डेली करते हैं वो आपके एक्शन है। वो आप डेली करेगा, 30 दिन करेगा, वो आपकी आदत बन जाते हैं। वो एक महीना 2 साल करेंगे, वो आपका कैरेक्टर बन जाते हैं। Hallelujah, praise the Lord. आपका इंटरेस्ट क्या है? हालेलुया। सबसे पहला वर्ड दिल का क्या है? पैशन। जोर से बोलो पैशन। पैशन क्या है? जुनून। आपका जुनून क्या है? हालेलुया। बेगारी का, अच्छा बेदारी का जुनून, मैं सोचा बेगारी का। कई लोग का, कई लोग का जुनून है बेगारी रहने का और बेगार रहते हैं, पर आपके अंदर जुनून है बेदारी का, प्रभु उस देश के लिए आपको आशीष बनाएगा। वो देश में आपके नाम से जाना जाएगा, आप इतिहास रचने वाला बन जाएँगे। हालेलुया। है कोई नहीं? जोर से बोलो, मेरे अंदर पैशन है, मेरे अंदर बेदारी का पैशन है, मेरे अंदर रिवाइवल का पैशन है। हालेलुया। मेरे अंदर यीशु मसीह जैसा बनने का पैशन है भाई, मेरे अंदर यीशु मसीह का कैरेक्टरिस्टिक है भाई। हालेलुया। जो आपका अंदर पैशन है उसके लिए आप, आपके लिए हर रोज आप उठेंगे, उसके लिए आप जगेंगे, उसके लिए आपका एक्सपीरियंस, आपका जीवन के हर छोर वो कनेक्ट करता है। जोर से बोलो, कनेक्ट करता है। आमीन। आपकी जिंदगी को कनेक्ट करता है। जोर से बोलो, जिंदगी को। मैं जब पहले बार नुम-, मुंबई आया था, कौन सा साल? अरे भाई यार, सवा आठ हुई। हाँ हाँ, भूलना मत, अगर आप भूलेंगे हम आपको पहला पकड़ेंगे। जब पहला बार मुंबई में आए तो 1987 में मैं सायन रेलवे, रेलवे स्टेशन में उतरा और सायन रेलवे क्वार्टर्स में रहा। आमीन। उसके बाद मैं रहा कोलीवाड़ा रेलवे क्वार्टर्स, उसके बाद मैं रहा सीजीएस रेलवे क्वार्टर्स, उसके बाद मैंने रहा जुई नगर रेलवे क्वार्टर्स। देख रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं ना प्रभु। हम भी सोच रहे हैं भाई रेलवे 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 क्या चल रहा है भाई। और बाद में जब शादी हुआ तो रेलवे ऑफिसर से शादी किया। देख रहे हैं कितने जवान लोग सुन रहे हैं, शादी करने से पहले अपनी जिंदगी को कनेक्ट करो। मैं आपको आइडिया दे रहा हूं। हालेलुया, आमीन। आपका जीवन के हर डॉट्स को आप कनेक्ट करेंगे, आपके आगे वाला जीवन आप फेल नहीं होगा, आप आशीष पाएँगे, क्योंकि आपका परमेश्वर आपको सही ले चल रहा है। जोर से बोलो, मेरा परमेश्वर मुझे सही ले चल रहा है। Hallelujah, praise the Lord. Passion, आपका पैशन क्या है? आमीन। अगर बिल्डिंग बनाने का पैशन है, उसके लिए जुनून होना चाहिए। हालेलुया। गाड़ी बनाने का उसका जुनून होना चाहिए। कुछ भी करो जुनून में करो, पैशनेटली करो।
एक व्यक्ति अगर दस हजार घंटा एक चीज को करते रहेगा, वो उसमें वो पीएचडी कर देगा, उसमें वो माहिर हो जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। कितना लोग समझ रहे हैं? आप अगर एक चीज को दस हजार घंटा करेगा, आप सबसे बेस्ट और उत्तम करेगा। इसलिए वो करते रहो। कितना लोग सुन रहे हैं? Praise the Lord. रोमियो बारह उसका ग्यारह।
प्रयत्न करने में आलसी न हो, आत्मिक उन्माद में भरो, भरो रहो,
प्रयत्न करने में आलसी ना हो, हाँ, आत्मिक वरदानों में, उन्माद में, वरदानों में भरा रहो। हाँ,
प्रभु की सेवा करते रहो।
प्रभु की सेवा करते रहो, प्रभु की लोगों की सेवा करो, प्रभु की कलीसिया की सेवा करो। जब आप प्रभु की, प्रभु के लोगों की, प्रभु की कलीसिया का सेवा करता है, प्रभु आपको मेवा देगा। जोर से बोलो, मेरा मेवा आ रहा है। चिल्ला के बोलो, मेरा आशीष आ रहा है। Hallelujah, praise the Lord. Passionate, आपका जीवन का पैशनेट क्या है? आप किसके लिए जु-, आपके अंदर किसके लिए जुनून है? जोर से बोलो, आपके लिए किसके लिए जुनून है? खाने के लिए। कोई कोई का खाना का जुनून है, टेबल में बैठा देगा, जितना भी खाना भर दो पूरा खा जाएगा, उसके अंदर खाने का जुनून है भाई। Hallelujah, praise the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूं? दूसरा शब्द है दिल का एंथुसियाज्म। क्या है एंथुसियाज्म? उत्साह। प्रभु हमें जय के उत्सव में लेके जाता है, उत्साहित होने का। आप अपने जीवन से उत्साहित होने का। हालेलुया। जो भी आप प्रभु के लिए करते हैं, यीशु के लिए करते हैं, आप उत्साहित होने का। हालेलुया। जब आप प्रेम से मोटिवेट होता है, प्रभु आपको आशीष करेगा। है कोई मेरे साथ? आमीन। जब आपके अंदर उत्साह होते हैं, वो चीज आपको मोटिवेट करता है, और जो आपको मोटिवेट करता है, आप कभी भी हारेंगे नहीं। है कोई मेरे साथ? हालेलुया। क्या चीज आपको मोटिवेट करता है? क्या आपको उत्साह करता है? आमीन। जो चीज आपको उत्साह करता है उसे करते रहो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, आमीन। जो भी आप करते हैं, आप डिस्करेज मत हो जाओ। डिस्करेज बोलेगा तो निराश मत हो। आप जो भी कर रहे हैं, आप थकते नहीं, आप निराश नहीं होते। अगर आत्महत्या का चिंता नहीं है, आप उसे करते रहो, आप उत्साहित होंगे और उसी बात पर, उसी जगह पर प्रभु आपको विजय देगा। हालेलुया। पर प्रॉब्लम क्या है, कई बार हम क्या करते हैं, शुरू तो करते हैं, बीच में छोड़कर भाग जाते हैं। हालेलुया। बीच में भागने वाला डरपोक कहते हैं, पर खड़ा रहने वाला को धैर्यशाली कहते हैं। प्रभु मुझे डर की आत्मा नहीं, धैर्य, सामर्थ्य और प्रेम से भरा है। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए कभी-कभी अपने आप को शाबाशी दो, कमन दो। कुछ भी करेगा तो कोई शाबाशी आपको नहीं देगा, पर आप देगा, आप उत्साहित हो जाएँगे। हालेलुया। हर, हर छोटा विजय के लिए अपने आप को देना, इधर भी दो और इधर भी दो। शाबाश बेटा बोला। जब आप अपने आप को शाबाशी देगा, आप उत्साहित हो जाएँगे। आमीन। जो बातें आप हार रहे थे, आप उस बातों में विजय पाए। दाऊद बोल के व्यक्ति था, आमीन, उसके सामने गोलियात खड़े हैं। गोलियात सात फीटर है, सात, सात फीट गर्द वाला व्यक्ति है। पूरा इसराइल डर के छिप रहे हैं उस जगह पर। दाऊद खड़ा होकर चुनौती दे रहा है। तब वो क्या बोलता है? शाबाश मैंने भालू को फाड़ डाला, शाबाश मैंने शेरों को फाड़ डाला, ये कौन सा खेत का मूली है? और पत्थर लिया पांच और घुमा के फेंका, घुमा घुमा के मारा, गोलियात के सर पे गिरा और गोलियात गिर गए और इसराइली लोग दाऊद के द्वारा विजय पाया। हालेलुया। जब आप अपने आप को शाबाशी देते हैं, हर बेड़ा को आप पार करेगा। कितना लोग आज से शाबाशी करेंगे? इस दुनिया में कोई आपको शाबाशी करने वाला नहीं, पर आप अपने आप को शाबाश करेंगे, आप हर बेड़ा को पार करेंगे। है कोई मेरे साथ? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूं? जब आप पैशनेट होता है, आप परफेक्ट होता है, आप सही रहते हैं, प्रभु आपके साथ है। Hallelujah, praise the Lord. आप एक्सेल करने लगे हैं क्योंकि आपके ऊपर एक्सीलेंट स्पिरिट है, उत्तम आत्मा है। जोर से बोलो, मेरे ऊपर उत्तम आत्मा है। जोर से बोलो, मेरे ऊपर उत्तम आत्मा है। हालेलुया। ये याद रखना, आपके पास जो चीज है वो इंपॉर्टेंट है। हर वो चीज आप प्राप्त किया इस धरती में आप छोड़ के जाएंगे, पर यीशु मसीह के साथ बना रहना ये जिंदगी में भी आशीष है, आने वाला जिंदगी में भी आशीष है। Hallelujah, praise the Lord. जो पैसा कमाए, जो लोग आपके साथ है, हर व्यक्ति को आप छोड़ के जाना पड़ेगा। हर व्यक्ति धरती में मरेंगे, पर यीशु आपके साथ है। मरने के बाद भी यीशु आपके साथ रहेगा। Hallelujah, praise the Lord. यीशु मसीह की आदर करो, यीशु मसीह की सम्मान करो, यीशु के लिए जियो। हालेलुया। इसलिए अपने जीवन में छोटी-छोटी बातों में संतृप्त ना रहो। हाँ? छोटी-छोटी बातों में संतृप्त न, सेटिस्फैक्ट। जो व्यक्ति सेटिस्फाई होता है उसका जीवन थम गया, संतुष्ट होता है, तृप्त होता है, उसका जीवन रुक गया। पर जो जीवन में और हासिल करना चाहता है, मेरा प्रभु और देगा। और चाहिए, और चाहिए, यीशु का जलाल हमें और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए।
जलाल हमें और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए, यीशु का जलाल हमें और चाहिए।
इसलिए हमें परमेश्वर को ज्यादा सेवा करने का है, क्योंकि और देने वाला कौन है?
परमेश्वर। आप मांगने से भी ज्यादा, आप देखने से भी ज्यादा, आँख देखा नहीं, कान सुना नहीं, मन में विचार उठा नहीं, उस तौर से प्रभु आशीष करना चाहते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इसलिए अपने जीवन में जितना हो सके प्रभु की सेवा करो, प्रभु की लोगों की सेवा करो, कलीसिया की सेवा करो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। अपने दिल प्रभु के सामने खोलो। कचरा है तो निकाल के फेंको। प्रभु में, प्रभु आपके दिल को साफ करेगा, पवित्र करेगा। प्रभु को अंगीकार करो। हर रोज प्रभु के साथ अकाउंट को क्लियर करो। हर रोज सोते वक्त बोलो, प्रभु जी आज मुझसे कुछ गुनाह हुआ तो मुझे माफ कर, अपने लहू से धोकर मेरे दिल को पवित्र कर। हालेलुया। जब आप अपनी अकाउंट क्लोज करेगा हर रोज पवित्रता में, प्रभु आपके हर रोज हर दिन को अच्छाई से भलाई से चालू करवाएगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, आमीन। आप अपने जीवन में यह सोचो आप क्या अच्छा कर सकते हो, व्हाट यू कैन डू। आप जो अच्छा कर सकते हो उसे करते रहो। हालेलुया। परमेश्वर आपके दिल में जो डाला उसको करते रहो। आप जो अच्छा करना चाहता करो, परमेश्वर जो आपके दिल में डाला उसे करो। और जो भी आप करेगा परमेश्वर की महिमा के लिए करो, आप पक्का आशीष पाएगा।